बीपीएससी आपकी जो बुक रहेगी BPSC 134 की हम ये सेकंड क्लास करने जा रहे हैं। इससे पहले भी मैंने आपको एक क्लास पढ़ाया था जिसमें मैंने आपको chapter number first, second, third और चैप्टर नंबर आपका जो एट, नाइन, टेन और इलेवन इतने चैप्टर मैं पहले आपको पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, जो जो इम्पोर्टेंट चैप्टर हैं, जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनमें से क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, उसको हम BPSC 134 में देख रहे हैं। अरे हमारा सेकंड क्लास है, इससे पहले भी मैंने एक क्लास आपको पढ़ा रखी है। अगर आपने क्लास को नहीं देखा है तो पहले जाकर के उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वो भी वीडियो क्या है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी वीडियो क्या है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इस क्लास को शुरू करते हैं। ठीक है, इसमें देखिएगा हमारा सबसे पहले क्या है, चैप्टर नंबर बारह क्या है, संयुक्त राष्ट्र की भूमिका और कार्य बताओ। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र का उद्देश्य, सिद्धांत और संगठन। उसके बाद हम देखेंगे संयुक्त राष्ट्र की उपलब्धि और विफलताएं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इनकी आने की संभावना एग्जाम में बहुत ज़्यादा रहेगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य क्या हैं। देखिएगा, यूनाइटेड नेशन आप सब सभी इसके बारे में जानते होंगे। इसकी जो स्थापना है 1945 में की गई थी। ठीक है, जब सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था तो उसके बाद कह सकते हैं कि 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ यूनाइटेड नेशन की स्थापना की गई। तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो यूनाइटेड नेशन है, अगर आप देखेंगे इसकी स्थापना मैं डेट पूरी बता देता हूँ, 24 अक्टूबर, ठीक है, 1945 को इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, यूएनए जिसको हम बोलते हैं। ठीक है, और जो यूएनए यूनाइटेड नेशन की जो स्थापना की, इसका उद्देश्य क्या है? यूनाइटेड नेशन के चार उद्देश्य हैं। क्या उद्देश्य है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना, यानी पूरी दुनिया में यूनाइटेड नेशन क्या करता है भैया, पूरी दुनिया में शांति और सुरक्षा बनाए रखता है। यानी कहीं पर युद्ध ना हो या पूरी दुनिया में शांति बनाए रखे, यूनाइटेड नेशन का पहला उद्देश्य है। क्या है? शांति और सुरक्षा, यानी पूरे वर्ल्ड में शांति और सुरक्षा बनाए रखना पहला काम है। दूसरा क्या है? लोगों के समान अधिकारों, लोगों के आत्मनिर्णय, राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण समय, यानी संयुक्त राष्ट्र जो संघ है क्या है, लोगों के जो अधिकार हैं, जो राइट हैं, इनको सुरक्षित करना भी संयुक्त राष्ट्र का संघ, जो संयुक्त राष्ट्र है इसका काम है। दूसरा, लोगों के आत्मनिर्णय, यानी लोगों की जो डिसीजन है वो भी सुरक्षित रहें, व्यक्ति स्वयं निर्णय ले, ये भी संयुक्त राष्ट्र का क्या है, उद्देश्य है। और सभी देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में कह सकते हैं देशों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंध बनाना, जितने भी देश है ना आपस में मिलजुल करके रहें, अच्छे से मिलजुल कर रहें, ये भी क्या है, संयुक्त राष्ट्र का क्या है, एक उद्देश्य है। ठीक है, अगला देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और मानवीय समस्याओं को हल करना, यानी पूरी दुनिया में यूनाइटेड नेशन क्या करता है, अगर कोई भी अंतर्राष्ट्रीय समस्या आ जाती है भाई, कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो आर्थिक हो या कोई मानवीय समस्या हो, इन सभी समस्याओं का जो है हल करना या उनका समाधान करना संयुक्त राष्ट्र संघ का मूल्य उद्देश्य है। और एक बात सबसे पहले आपको लिखनी पड़ेगी, संयुक्त राष्ट्र का काम क्या है, पूरी दुनिया में शांति और सुरक्षा बनाए रखना है। यही संयुक्त राष्ट्र का क्या है, मूल और मुख्य उद्देश्य माना जाता है। अगला देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र जो संघ है क्या है, इन सामान्य उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए क्या करता है, राष्ट्रों के कार्य को संयोजन करता है। नहीं कह सकते कि संयुक्त राष्ट्र का जो उद्देश्य है उन उद्देश्यों को पूर्ति करने के लिए क्या करता है, सभी देशों के साथ क्या करता है, समन्वय करने का काम करता है। और एक प्रकार से संयुक्त राष्ट्र का प्रयास रहता है कि उसके जो उद्देश्य हैं, उसके उसने जो उद्देश्य बना रखे हैं, सभी दुनिया के जितने देश हैं उसमें सहयोग करें तभी तभी तो उद्देश्यों को पूरा किया जा सकेगा संयुक्त राष्ट्र का। उसके बाद हमें जो नेक्स्ट पढ़ना है क्या है, संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांत कौन कौन से हैं। क्या है संयुक्त राष्ट्र का सिद्धांत? तो संयुक्त राष्ट्र का पहला सिद्धांत है कि सभी सदस्य अपनी संप्रभुता आधारित हों। संयुक्त राष्ट्र का पहला सिद्धांत क्या है कि संयुक्त राष्ट्र के जितने सदस्य हैं, संयुक्त राष्ट्र में जितने देश मेंबर बन गए हैं, वो सभी क्या, उनकी संप्रभुता, संप्रभुता का मतलब समझते हो कि जितने संयुक्त राष्ट्र में जितने देश हैं वह स्वतंत्र हों। दूसरा, वो जो निर्णय, कोई भी देश जो निर्णय लेता है किसी देश के दबाव न ले, बल्कि वह अपने डिसीजन स्वयं ले। संयुक्त राष्ट्र क्या करता है, उसके जितने सदस्य हैं उनमें किसी प्रकार का प्रेशर नहीं डालता है, बल्कि वो क्या करते हैं, सभी देश जो अपने निर्णय डिसीजन होते हैं स्वयं लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र में कुछ नहीं करता। अगला क्या है सिद्धांत, क्या है, सभी सदस्य अपने चार्टर दायित्व का पूरी तरीके से पालन करें। देखो संयुक्त राष्ट्र, जैसे हमारे देश का संविधान है तो हमारे देश के संविधान में क्या बनाएगा भाई, संविधान में अनुच्छेद है ना, आर्टिकल है, और संविधान में क्या भाई सभी नागरिकों को अनुच्छेद का पालन करना है। तो उसी प्रकार से जो संयुक्त राष्ट्र है ना उसका चार्टर होता है। जैसे हम लोग बोलते हैं अनुच्छेद एक, अनुच्छेद दो, अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, ऐसे बोलते नहीं है संविधान में। तो उसी प्रकार से जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसका भी संविधान है जिसको चार्टर बोला जाता है, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र संघ कहता है कि भैया जो मैंने कानून बना रखा है, जो चार्टर बना रखा है, सभी को इसको पालन करना पड़ेगा। इसका क्या है, उद्देश्य है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या उद्देश्य है। अगला क्या है, वह अपने अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण तरीके से और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा और न्याय के खतरों को बिना डाले निपटाने के लिए है। यानी जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, हेलो, कि भाई जो अंतर्राष्ट्रीय विवाद होते हैं, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र का उद्देश्य सिद्धांत क्या भाई, इस दुनिया में कोई विवाद हो, अगर कोई अंतर्राष्ट्रीय विवाद होता है तो उसका शांतिपूर्ण तरीके से समाधान करना, यानी अगर किसी दो देशों के बीच में अगर युद्ध होता है तो युद्ध ना हो, इसका टालने के लिए क्या करता है संयुक्त राष्ट्र, क्या करता है, हमेशा प्रयास करता है।
सर पढ़ाई
उसका प्रयास क्या रहता है कि जो युद्ध है वो ना हो, वह किसी अन्य राज्य के खिलाफ बल या खतरे का प्रयोग करने से बचे। संयुक्त राष्ट्र ये कहता है कि भाई जितने मेरे सदस्य हैं, यानी संयुक्त राष्ट्र में जितने सदस्य हैं वह एक दूसरे पर युद्ध ना करें, बल्कि आपस में बातचीत करके किसी कोई भी मामला, कोई भी समस्या हो उसको सुलझाने के लिए काम करें, ठीक है।
सिद्धांत है कि संयुक्त राष्ट्र के जितने भी सदस्य हैं, जितने भी मेंबर हैं, वह एक दूसरे के खिलाफ बल का प्रयोग ना करें, युद्ध ना करें, लड़ाई ना करें, बल्कि आपस में शांति के साथ रहें। अगला क्या है, ना वह तो ना तो वह और ना ही कोई सदस्य संयुक्त राष्ट्र के किसी राज्य के घरेलू मामले में हस्तक्षेप करे। देखो संयुक्त राष्ट्र कहता है कि हमारे जितने मेंबर हैं वो किसी देश के घरेलू मामले में इंटरफेयर नहीं करेंगे, बल्कि संयुक्त राष्ट्र भी किसी देश के घरेलू मामले में इंटरफेयर नहीं करेगा। जैसे मान लो हमारी सरकार है, हमारी सरकार कोई फैसला लेती है तो संयुक्त राष्ट्र संघ ना उसमें इंटरफेयर नहीं करेगा, पहली बात हो गई। दूसरा, अगर मान लो संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कौन है, पाकिस्तान भी संयुक्त राष्ट्र संघ का वही सदस्य है, ठीक है, और भारत भी संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य है। जैसे मान लो कि भारत ने कोई डिसीजन लिया है तो भाई संयुक्त राष्ट्र का सदस्य पाकिस्तान है, लेकिन ये नहीं कि पाकिस्तान उसमें कोई इंटरफेयर करेगा। भारत अगर कोई फैसला ले लेता है, इंडिया अगर कोई डिसीजन लेता है तो उसमें किसी प्रकार से उसको क्या करना है, इंटरफेयर उसको नहीं करना है, यानी उसमें घरेलू मामले में आप हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ना तो उसके मेंबर करेंगे, ना तो संयुक्त राष्ट्र संघ किसी भी देश के घरेलू मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगा। इसके क्या है, सारे सिद्धांत हैं, ठीक है। अगला हम जो यहाँ पर पढ़ेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के कौन कौन से संगठन हैं, क्या है इसके लगभग इन संगठनों के बारे में हम पढ़ेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के कौन कौन से संगठन। पहला जो संगठन उसको हम क्या बोलते हैं, महासभा। क्या बोला जाता है, महासभा बोला जाता है। देखिएगा, शायद विश्व संसद की सबसे निकट। देखो महासभा क्या होती है कि महासभा में संयुक्त राष्ट्र संघ के जितने मेंबर हैं वो सारे शामिल होते हैं, नहीं कह सकते कॉमन सभा हम जिसको बोलते हैं उसे क्या बोला जाता है, महासभा, कॉमन सभा, इसमें सभी सदस्य होते हैं, ठीक है। और जो महासभा होती है इसमें सभी मेंबर होते हैं, इसकी इसकी जो बैठक होती है सामान्यतः होती रहती है, और इसमें जितने मेंबर हैं सभी इसमें अपना मत या शामिल होते हैं, ठीक है। देखिएगा, शायद इसको विश्व की संसद कह सकते हैं। इसे मुक्त और स्पष्ट रूप से चर्चा द्वारा प्रथागत अंतर्राष्ट्रीय कानून द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रावधानों द्वारा समस्या को हल करने के लिए समय सम्मानित तकनीकी का उपयोग किया जाता है। यह दुनिया की अस्थायी मंच है और बैठक स्थल के रूप में कार्य करता है। यानी कह सकते हैं जो महासभा है ये क्या है, एक अस्थायी मंच है, परमानेंट मंच है और एक बैठक स्थल है। भाई यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र में जितने सदस्य हैं सभी क्या है, आपस में बैठते हैं और क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं क्या करना क्या नहीं। यह इस धारणा पर बना कि शब्दों का शब्दों का युद्ध बेहतर है बजाय बमों से। देखो महासभा में संयुक्त राष्ट्र कहता है कि हमें जो अगर युद्ध करना है तो गोले बारूद से बम से नहीं करना, बल्कि हमें शब्दों का युद्ध करना, यानी क्या करना है, हमें अगर किसी प्रकार की समस्या होती है तो बातचीत करके क्या करना, उसका हम हल निकाल सकते हैं, बल्कि किसी समस्या का समाधान युद्ध नहीं होता है। हर समस्या का समाधान हम बातचीत करके, डिसीजन लेकर के क्या कर सकते हैं, उस समस्या का समाधान कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ एक महासभा है।
यूएन चार्टर के दायरे में महासभा को सभी मामले पर चर्चा करने की सिफारिश करने का अधिकार है। इसके निर्णय सभी सदस्यों पर के लिए बाध्यकारी। देखो, महासभा अगर कोई डिसीजन लेती है ना, कोई फैसला लेती है ना, तो चाहे इसको कोई सदस्य माने या ना माने, महासभा के जो डिसीजन होते, जो भी फैसले होते हैं, कोई सदस्य माने ना माने, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा, महासभा में क्या होती भाई, इसके इसके जो कानून होते हैं, जो नैतिकता है, वह विश्व जनमत है के वजन को लेकर के चलते हैं। इस प्रकार यह अंतर्राष्ट्रीय संसद की की तरह कानून नहीं बनाता, लेकिन संयुक्त राष्ट्र की बैठक के कक्षों, गलियारों और दुनिया के लगभग सभी जो देश होते, छोटे हो बड़े हो अमीर, सभी भाग लेते। देखो, जो महासभा है, इसके जो डिसीजन होते हैं, जिसके जो कानून होते हैं, सभी पर लागू तो नहीं होते, लेकिन महासभा में जितने यूनाइटेड नेशन के सदस्य के देश हैं, सभी उसमें भाग लेते हैं, अपना मत देते हैं और अपना विचार देते हैं, जितने भी मेंबर इसमें होते हैं, ठीक है। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ की जो दूसरा है क्या है, सुरक्षा परिषद, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है। देखिएगा, यह वह अंग है जिसके लिए चार्टर अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए जिम्मेदारी रखता है। इसे किसी भी समय बुलाए। देखो, जो सुरक्षा परिषद है इसको बहुत मेन माना जाता है, सुरक्षा परिषद सिक्योरिटी काउंसिल को। और सुरक्षा परिषद की जो मीटिंग है किसी भी समय बुलाई जा सकती है, रात के बारह बजे भी भाई मीटिंग बुला लेंगे जो सिक्योरिटी काउंसिल के जो सदस्य होते हैं, ठीक है। किसी भी समस्या अगर आ जाती है, अगर कोई खतरा हो जाता है, तो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग किसी भी समय हो सकती है। इसके सदस्य नियमों का पालन करें। जब अगर सिक्योरिटी काउंसिल अगर कोई फैसला लेती है तो भाई उसके कानून मानना पड़ेगा, मना नहीं कर सकता कोई, मानना ही पड़ेगा। महासभा का तो मानो ना मानो चल जाएगा, लेकिन ये सुरक्षा परिषद जो है ना, इसके कानून मानने पड़ेंगे, इसने जो डिसीजन ले लिया। देखिएगा, जो सिक्योरिटी काउंसिल होती है ना, इसके पंद्रह सदस्य होते हैं। कितने सदस्य हैं? पंद्रह होते हैं। दस जो सदस्य होते अस्थायी होते हैं, अनपरमानेंट होते, कभी आते जाते हैं, कोई भी अस्थायी होते हैं। लेकिन जो जो सुरक्षा परिषद है इसमें पांच परमानेंट सदस्य हैं, और जिनको वीटो पावर भी मिली, आप सबको पता कि जो पी फाइव हम जिनको बोलते हैं, यानी संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसमें टोटल कितने सदस्य हैं भाई? पंद्रह हैं। दस ऐसे सदस्य जिनको हम क्या बोलते हैं, अनपरमानेंट हैं। क्या है, कोई भी इसमें आता जाता रहता, आना जाना लगा रहता है। लेकिन पांच सदस्य क्या हैं, परमानेंट सदस्य हैं, जिनको वीटो पावर मिली है, ठीक है। ये पांच परमानेंट रहेंगे, ये हटते नहीं है, ये हमेशा बने रहेंगे, ठीक है। जिनको हम वीटो पावर वाले देश भी कहते हैं। कौन कौन से देश हैं जो परमानेंट देश हैं? चीन है भाई, फ्रांस है, रूस है, ब्रिटेन है, अमेरिका है। देखो यहाँ पर लिखा ना कौन कौन से परमानेंट सदस्य हैं भाई, चीन है, फ्रांस है, रूस है, ब्रिटेन, अमेरिका है। ये अस्थायी सदस्य हैं, इनको वीटो पावर भी मिली हुई है, ठीक है। और दस ऐसे दस दस ऐसे देश होते हैं, सदस्य होते हैं जो अस्थायी होते हैं, जिनका चुनाव ना आम सभा के द्वारा किया जाता है। सिक्योरिटी काउंसिल में ना जो अनपरमानेंट सदस्य जो दस होते हैं मेंबर होते हैं, वो आम सभा के जरिए चुने जाते हैं। एक अस्थायी सदस्य द्वारा नहीं या नकारात्मक वोट करने पर निर्णय नहीं लिया जा सकता है, जिसे वीटो पावर कहा जाता है। देखो वीटो पावर में ना जो पांच परमानेंट देश है जिनको वीटो पावर है ना, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल ले लो, पंद्रह लोग बैठे हैं, बोलो हाँ ठीक है, कोई डिसीजन लिया गया, बोलो हाँ, चौदह मेंबर ने बोल दिया भाई ठीक है, चौदह मेंबर ने यही डिसीजन लेना है, और जिसके पास वीटो पावर उसमें से एक मना कर दिया नहीं नहीं इसको नहीं कर सकते हैं, तो फैसला नहीं होगा, हट जाएगा। अब दूसरा बोलो, मान लीजिए पी फाइव कह रहे हैं कि हाँ ये करना है, जो अनपरमानेंट है उसमें अगर किसी ने बोल दिया कि नहीं नहीं इसको नहीं हो सकता, उसका नहीं माना जाएगा। यानी कह सकते हो कि अगर सिक्योरिटी काउंसिल में अगर कोई फैसला लिया, डिसीजन लिया जाता है, जिनके पास वीटो पावर है, इसमें से अगर कोई सदस्य मना कर देगा कि ऐसा नहीं करना है, तो फिर भैया वो नहीं करा जाएगा। चाहे चौदह के चौदह कह रहे हो ये करना है करना है करना है, भाई वीटो पावर वाला अगर मना कर देगा ना किसी चीज़ पर ना, तो वो काम नहीं हो सकता, वो फैसला नहीं लिया जा सकता, वो डिसीजन नहीं होगा, ठीक है, वो पेंडिंग हो जाएगा, वो काम नहीं किया जाएगा। ये क्या है, ये बहुत बड़ा क्या होता है पावर होती है जिनके पास पी फाइव परमानेंट, भाई चाइना है, फ्रांस है, रूस है, ब्रिटेन है, अमेरिका है, ये परमानेंट सदस्य हैं यूनाइटेड नेशन के, इनके पास वीटो पावर है, ये वीटो पावर का यूज कर सकते हैं। अगर संयुक्त राष्ट्र कोई फैसला ले रहा हो, कोई डिसीजन ले रहा हो, ये क्या वीटो लगा दे। वीटो का मतलब समझते हो, रोक देना। जैसे मान लो डिसीजन हो गया कि भाई, जैसे मान लीजिए डिसीजन हो गया कि किसी देश पर हमला करना है, और एक ने कह दिया नहीं नहीं हमला नहीं करना है, तो ना हमला नहीं होगा, रुक जाएगा। ये पी पावर वीटो, वीटो का मतलब क्या, किसी चीज को रोक देना, इसी को बोलते हैं वीटो पावर। यानी कह सकते हो कि अतिरिक्त शक्ति जिनको मिली, एक्स्ट्रा पावर जिनको मिली है, ठीक है। ये सिक्योरिटी काउंसिल में पांच लोग ऐसे हैं जिनका मैंने नाम लिया, ठीक है, बहुत पावरफुल होते हैं इसमें सिक्योरिटी काउंसिल में। अगली जो सभा होती है इसमें क्या होती है, आर्थिक और सामाजिक परिषद। युद्ध की अनुपस्थिति या रोकथाम स्वचालित रूप से एक शांतिपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था सुनिश्चित नहीं करती है। भविष्य के संघर्षों के को कम करने के लिए, शांति और शांति भंग करने के लिए खतरों का कारण बन सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक जनक ने आर्थिक और सामाजिक प्रगति के विकास के लिए इसको देखो, कह सकते हैं कि देखो भाई जो संयुक्त राष्ट्र संघ है वो शांति और सुरक्षा का प्रयास करता है। अगर कह सकते हैं कि आर्थिक विकास हो, सामाजिक विकास हो, इसके लिए संयुक्त राष्ट्र में ना आर्थिक और सामाजिक परिषद भी बना रखी है। क्या बना रखी है? आर्थिक और सामाजिक परिषद बना रखी है। और आर्थिक और सामाजिक परिषद क्या करती है? आर्थिक विकास और सामाजिक विकास के कार्यों को क्या करती है? देखती है। ये भी एक परिषद इन्होंने बना रखी है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र का जो तीसरा अंग है देखोगे, जिसमें चौवन सदस्य हैं, जिसको हम बोलते हैं, यह आमतौर पर हल यह आमतौर पर हर दो साल में दो महीने का लंबा सत्र आयोजित करता है। यह संयुक्त राष्ट्र तथा अन्य विशिष्ट एजेंसियां जो होती हैं उनमें आर्थिक और सामाजिक कार्य को समन्वय करता है। कौन करता है? आर्थिक और सामाजिक परिषद। आर्थिक और सामाजिक परिषद है ना, वो एक प्रकार से कह सकते हैं जितने भी, जैसे डब्ल्यू टी ओ है, विश्व व्यापार संगठन जिसको बोलते हैं, या I am F है, डब्ल्यू एच ओ है, ठीक है, एम I D B, I B D R है, ठीक है। ये जितने चीज़ हैं इनको क्या करता है, इनको कंट्रोल करता है। क्या है, इनको रेगुलेट करता है। कौन करता है? आर्थिक और सामाजिक परिषद। कौन कंट्रोल करता है? आर्थिक और सामाजिक परिषद जो है, कह सकते हैं ये जितने मैंने नाम लिया, जैसे मैंने बोला ना आईएमएफ है, डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, आई I M O यानी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन जिसको बोलते हैं, ठीक है। और फिर जैसे U N D U U N I D O यानी संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन है, ठीक है। ये जितने संगठन मैंने आपको बताए हैं, विश्व व्यापार संगठन है, ये जितने हैं, इनको क्या करता है, इनको कंट्रोल करता है, इनको निर्देश देता है, ठीक है। कौन देता है? आर्थिक और सामाजिक परिषद। अगला कौन सा है? अगला अगर आप देखेंगे जो हमारा नेक्स्ट क्या है, ट्रस्टीशिप काउंसिल, जिसके 11 सदस्य होते हैं जो प्रशासन को देखते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं? जो प्रशासन को, उनके प्रशासन की जिम्मेदारी सरकारें उन्हें क्या करती हैं, स्वचालित करने के लिए तैयार किया जाता है, इनको चलाने के लिए तैयार किया जाता है। इन सभी क्षेत्रों में उन्नीस सौ चौरानवे में अंत तक स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद अब इस निकाय को बहुत कम काम है। इन जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है ना, इसको खत्म काम हो गया है। ट्रस्टीशिप काउंसिल अभी भी है लेकिन इसके पास काम बहुत है। एक जो इन्होंने बना रखा है, अगर आप देखेंगे तो इसका जो संगठन है, जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है, ये है तो जरूर, लेकिन इसके पास काम बहुत है, वर्क बहुत कम हो गया है, इसको बहुत ज़्यादा काम नहीं है, बल्कि इसको बताया जाता है अब तो इसको लगभग खत्म ही कर दिया गया है, ठीक है। अगला क्या है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। भाई कह सकते हैं कि एक सबसे बड़ा न्यायालय है जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। इसका भी एक संगठन है जिसमें पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, यानी पंद्रह जज होते हैं, ठीक है, जिसे महासभा और सुरक्षा परिषद द्वारा निर्मित किया जाता है, जो कानूनी और अंतर्राष्ट्रीय संधियों की बात करता है। इन्होंने कोर्ट भी बना रखा है जिसमें पंद्रह जज होते हैं, अलग अलग देशों से क्या होते हैं, आकर के आते हैं। आप सबने थोड़ी दिन पहले सुना होगा ना, हमारे देश में कुलभूषण जाधव का मामला आया था ना, जो भाई पाकिस्तान में चले गए थे और पाकिस्तान ने उनको पकड़ लिया था। क्या नाम क्या है, कुलभूषण जाधव। कुलभूषण जाधव का मामला कहाँ पर चल रहा था? यही कोर्ट में चल रहा था, अंतर्राष्ट्रीय अदालत में। क्या है, अंतर्राष्ट्रीय अदालत भी उन्होंने बना रखी है, ठीक है। पाकिस्तान ने पकड़ लिया था, पाकिस्तान वाले कुलभूषण जाधव को फांसी पे चढ़ा रहे थे और भारत अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में गया था, यहीं पर गया था। और एक रुपए में किसने मुकदमा लड़ा था, उनका क्या नाम है, हरीश साल्वे, जो इंडिया के जज हैं, उन्होंने मुकदमा लड़ा था उनका ना, और बाद में उन पर फांसी पर रोक भी लगी थी कुलभूषण जाधव पर, ठीक है। ये भारत के ही मेंबर था, उसको पाकिस्तान ने पकड़ करके फांसी पर चढ़ा रहे थे, ठीक है, इंडिया का ही था। अगले सचिवालय भी इन्होंने एक बना रखा है, संयुक्त राष्ट्र का एक छठा जो अंग है क्या, इसका सचिवालय है, यानी काम करने का, वर्क करने का जो काम करता है, ठीक है। इसमें एक महासचिव होता है और अन्य बहुत सारे इसमें कर्मचारी होते हैं जो संयुक्त राष्ट्र का प्रशासन चलाते हैं, यानी इसका जो, यानी जो इसका एक प्रकार से जो वर्क है पूरा उसको कंट्रोल किया सचिवालय में। संयुक्त राष्ट्र दिन प्रतिदिन काम को अपने अंजाम देता है। संयुक्त राष्ट्र में लगभग एक सौ तिरानवे सदस्य में कर्मचारी सदस्य, यानी कह सकते हैं जो सचिवालय ना उसमें 193 मेंबर जो हैं काम करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सिविल सेवकों के रूप में वह संयुक्त राष्ट्र के रूप में काम करते हैं। अगर किसी भी सरकार या बाहरी प्राधिकरण का निर्देश नहीं देने की प्रथा, दुनिया भर में कह सकते हैं कि लगभग इकतालीस हजार स्टाफ सदस्यों को बुलाते हैं। सचिवालय संयुक्त राष्ट्र के सभी प्रमुख अंगों की सेवा करता है। इसमें कैसे संयुक्त राष्ट्र का जो सचिवालय है ना, और एक इसमें अध्यक्ष होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का अध्यक्ष है। अलग अलग प्रकार के लोग बना, जैसे बान की मून थे, इस प्रकार से तुमने बहुत सारे लोगों का नाम सुना ना, जो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो अध्यक्ष होता है, ठीक है। मोस्टली लोग एक किसके बनते हैं, अमेरिका अमेरिका बनते हैं, जो पावरफुल देश है भाई उन वही अपना बना देते हैं, ठीक है। या अमेरिका अमेरिका की अमेरिका की जहाँ चलती है उसको बना देता है। तो क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ के क्या है, छह परिषदें हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता, पूछा जा सकता है, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए संयुक्त राष्ट्र संघ के संगठनों को बताओ, तो ये सारे जो मैंने छह के छह बताए ना, ये आपको सारा बताना पड़ेगा, ठीक है। जो क्वेश्चन है क्या है, बारह पॉइंट चार में क्या है, संयुक्त राष्ट्र की उपलब्धि और विफलता बताओ। यानी जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसकी इसकी क्या क्या सफलताएं हैं भाई। संयुक्त राष्ट्र संघ की जब स्थापना 1945 में, उसके बाद कह सकते हैं कि पूरी दुनिया में जो संयुक्त राष्ट्र संघ है शांति और सुरक्षा बनाने में कह सकते हो अपनी बड़ी भूमिका निभा रहा। बल्कि संयुक्त राष्ट्र संघ कह सकते हो कई सा, सारे मामलों में इसके अच्छे फैसले रहे, इसने अच्छा काम किया है, लेकिन कई जगह पर इसको असफलता का भी सामना देखना करना पड़ा है। इसकी कहीं कहीं जगह पर चलती नहीं है, बल्कि जो देश मानते नहीं है अगर ये कुछ कहता है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ आने वाली पीढ़ियों को युद्ध से संकट से बचाने के लिए काम करता है। भैया संयुक्त राष्ट्र संघ चाहता है कि युद्ध नहीं होना चाहिए, विश्व में शांति बनी रहे, मानवाधिकारों की सुरक्षा की बात करता है संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र की कई सारी सफलताएं हैं और सफलताओं के साथ साथ संयुक्त राष्ट्र संघ को कई सारी असफलताओं का भी मुंह देखना पड़ा है, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसकी उपलब्धि कहो या सफलता कहो, बात दोनों एक ही होती है। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सबसे बड़ी उपलब्धि है, आप सबको पता होगा कि जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना होती है उस समय सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया था लगभग कह सकते हैं, और सेकंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म होता है तो उसके बाद क्या होते हैं, बहुत सारे देश आज़ाद होते हैं। उससे पहले क्या थे, उपनिवेशवाद खूब चलता था ना, अरे हमारा देश खुद भी भाई अंग्रेजों का गुलाम था। उसी प्रकार से ब्रिटेन जैसे देशों ने पता नहीं कितने देशों को गुलाम बना रखा था। यानी कह सकते हो कि जब संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन होता है उसके बाद जो यानी जो उपनिवेशवाद है, जो कॉलोनिज्म है, इसको पूरी तरीके से क्या कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है या कम करने का प्रयास किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र की जो सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जाती है वो है बी उपनिवेशीकरण, यानी जो भाई उपनिवेश बना रखे हैं इनको इनको स्वतंत्र करो, इनको आजाद करो, इस बात को लेकर के थी। इसमें इसकी बड़ी भूमिका है। इसने लाखों अफ्रीकी देश, एशियाई देशों को प्रेरणा दी और उन्हें औपनिवेशिक शासन से अधीन थे और उन्हें आत्मनिर्णय और स्वतंत्रता के अधिकार दिया। जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 में होती है तब संयुक्त राष्ट्र के सदस्य 80 उपनिवेश थे। ऐसे संयुक्त राष्ट्र के ऐसे ऐसे 80 देश थे ना जो गुलाम थे, जब भारत ही गुलाम था, मेंबर था, गुलाम था, ठीक है। यूएन ने यूनाइटेड नेशन ने आज़ादी हासिल करने के लिए 170 मिलियन लोगों के साथ कसाईयों की कईयों की मदद की। इस विकास से अंतर्राष्ट्रीय संबंध लोकतांत्रिक है। देखो क्या होता है कि भाई आप सबको पता हो कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है उससे पहले देखोगे कितने सारे देश गुलाम रहते, कितने दास थे, और बताया जा रहा है कि भाई जब संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन होता उस समय कह सकते हैं इसके इतने सारे मेंबर थे जो गुलाम थे। भारत भी संयुक्त राष्ट्र संघ का शुरुआती में स्टार्टिंग से क्या है, मेंबर रहा है। शुरुआती जो पचास मेंबर है इंडिया का नाम उसमें था, ये अंग्रेजों ने ले जाकर के इंडिया को मेंबर बनवाया है, ठीक है। हम तो गुलाम थे भाई, इंडिया तो गुलाम था उन्नीस सौ पैंतालीस में, तो फिर भी भारत को मेंबर किसने बनवाया था, अंग्रेजों ने बनवा दिया था, ठीक है। लेकिन भारत भी क्या था, अंग्रेज गुलाम था ना, तो यानी कहने का मतलब कि संयुक्त राष्ट्र संघ जब बनता है उसके बाद कई सारे देश क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। जिन देशों में लोकतंत्र आता है, जैसे भारत में लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है, वहाँ भारत भी आजाद हुआ, उसी प्रकार से कई सारे देश क्या होते हैं, आजाद हुए हैं, जिसमें कह सकते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की एक बड़ी भूमिका रही है। पॉइंट नंबर वन। अगला, संयुक्त राष्ट्र संघ के पास अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों को हल करने के लिए एक प्रभावी रिकॉर्ड है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने भाई कई सारे ऐसे अंतर्राष्ट्रीय झगड़े थे जहां पर युद्ध होने वाला था, जहां पर लड़ाई होने वाली थी, उसको उसने रोकने का काम किया है। यूनाइटेड नेशन ने शांति सैनिक ने 1945 के बाद से लगभग 60 से अधिक फील्ड मिशन किए हैं। क्षेत्रीय संघर्षों को समाप्त करने के लिए एक सौ बहत्तर, एक सौ बहत्तर शांतिपूर्ण समझौते किए हैं। अभी तक दुनिया भर में 20 हॉटस्पॉट में शांति सैनिक जान बचाने तथा युद्ध को रोकने के लिए कोशिश करें। इस संयुक्त राष्ट्र संघ की बात हो गई, कई सारी इसने शांतिपूर्ण संधियां की हैं और कई सारे देशों में क्या इसने शांति के प्रयास किए हैं। यानी कह सकते हो कि संयुक्त राष्ट्र संघ लगातार कह सकते हो कि शांति के प्रयास कर रहा है और कह सकते हैं लगभग एक सौ बहत्तर शांतिपूर्ण संधियां करवा चुका है। शांतिपूर्ण, जहां पर युद्ध होने वाला था, जहां पर लड़ाई होने वाली थी, जहां पर विवाद था, उसको शांत करवाने का काम किया है। अगला तीसरा देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ की सबसे बड़ी उपलब्धि है कि इसने मानवाधिकार कानून के लिए व्यापक काम किया है। सार्वभौमिक तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोड जिसके जरिए सभी सदस्य ले सकते हैं। सभी लोग आकांक्षा करते हैं कि इसे नागरिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक तथा सामाजिक अधिकारों के लिए होगा। देखो कहने भाई, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसने क्या किया है, एक आप देखोगे मानवाधिकार आयोग की स्थापना की गई ना। आप सबने सुना कि कहीं पर भी अगर कोई भी किसी देश की सरकार अगर उस देश के नागरिकों के साथ अगर किसी प्रकार का जुल्म करती है या अन्याय करती है तो क्या होता है, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है क्या करता है, उस पर तमाम तरह के फैसले लेता है ना, तमाम तरह की चीज़ों को करता है। तो यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, अगर किसी देश की सरकार अपने नागरिकों पर किसी प्रकार का अत्याचार करती है तो संयुक्त राष्ट्र संघ का ही एक जो संगठन, उसको हम क्या बोलते हैं, मानवाधिकार, ह्यूमन राइट कमीशन बोलते हैं ना। यानी ह्यूमन राइट कमीशन के जरिए कह सकते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ कई देशों के नागरिकों के जो मानवाधिकार हैं, यानी जो मानव के अधिकार हैं, जो ह्यूमन राइट्स हैं, उनको बचाने का भी क्या कर रहा है, प्रयास कर रहा है। क्या करता है, काम करता है। अरे भाई आ, करता है, लेकिन कई बार सफल होते, कई बार असफल हो जाते हैं। कई देशों की सर, जैसे मान लो कि ह्यूमन राइट्स कमीशन क्या करता है, जैसे मान लो कि अगर किसी देश की सरकार अपने नागरिकों पर किसी प्रकार का अत्याचार करती है, दमन करती है, शोषण करती है, अगर किसी देश में मान लो तानाशाही सरकार आ गई तो क्या होगी, तानाशाही सरकार लोगों को डराती है, धमकाती है, उनको मारती है या उनको नरसंहार करती है। तो यहाँ पर ह्यूमन राइट कमीशन आकर के जो मानव के अधिकार हैं, भाई मानव का अधिकार क्या है, जीवन का अधिकार है, सुरक्षा का अधिकार है, इस प्रकार के अधिकार जब संकट में आते कह सकते हैं तब ह्यूमन ह्यूमन राइट्स कमीशन काम करता है। तो कह सकते हैं कि ह्यूमन राइट्स कमीशन यानी मानवाधिकार में भी कह सकते हैं संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र जो संघ है उसका एक अच्छा काम है। ठीक है, अगला देखिएगा, मानव जाति पिछले पूरे इतिहास में तुलना में सात दशकों में संयुक्त राष्ट्र संघ के माध्यम से एक अंतर्राष्ट्रीय कानून बना है। इसने अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के के माध्यम से कह सकते हैं राष्ट्रों के बीच में कानून द्वारा शासन करने के लिए बड़ा काम किया है। देखो संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो कानून बना है जिसको हम चार्टर बोलते हैं, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि जैसे हमारे देश में जो संविधान है हम उसको क्या बोलते हैं, अनुच्छेद बोलते हैं ना, अनुच्छेद ग्यारह, अनुच्छेद बारह, उसी प्रकार के जो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो संविधान है उसको क्या बोला जाता है, चार्टर बोला जाता है। उसमें बोलते हैं charter first, charter second, charter यानी जो जैसे अनुच्छेद संविधान में तो हमारे यहाँ पर ना, वैसे संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर होता है, चार्टर वन, चार्टर टू, ऐसे काउंटिंग में होता है। तो कह रहे हैं कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो कानून बनाए हैं पूरी दुनिया में इसके कानून जो है लागू होते हैं। और कह सकते हैं एक प्रकार से अगर आप देखोगे तो शासन स्थापित करने का या बेहतर शासन करने में कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या है, एक हमें बड़ी भूमिका दिखाई पड़ती है। अगले देखिएगा नेक्स्ट क्या है, पांचवा क्या है, आज यूएनए यानी यूनाइटेड नेशन जो है लगभग 80 देशों में 80 मिलियन लोगों के लिए भोजन और सहायता प्रदान करता है, लाखों बच्चों के लिए वैक्सीन की आपूर्ति करता है, आ, साल में तीन मिलियन लोगों के लिए बचाने का प्रयास करता है, कहीं पर युद्ध हो जाए, अकाल पड़ जाए, उत्पीड़न हो जाए तो वहां पर भी लोगों की मदद करता है। ये गरीबी से लड़ने के लिए देशों में कई प्रकार के क्या मदद कर रहा है। यानी अगर आप देखोगे जो यूनाइटेड नेशन है कई जगह पर देशों में गरीबों को खाना खिलाने में, या कह सकते हैं कि जहाँ पर अकाल पड़ गया है, सूखा पड़ गया, कहीं पर सुनामी आ जाती है, कहीं पर भूकंप आ जाता है, तो वहाँ पर भी जो यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन है तमाम तरह के क्या करता है, काम करता है, वर्क करता है। इस प्रकार से इसके बहुत अच्छे काम है। कोरोना महामारी में सबने देखा कि यूनाइटेड नेशन ने काफ़ी अच्छा बड़ा काम किया, कोरोना वैक्सीन को वितरण करने में यूनाइटेड नेशन की एक बड़ी भूमिका है। अगला देखिएगा, यूनाइटेड नेशन लगभग एक सौ पंचानवे देशों के साथ वैश्विक तापमान वृद्धि यानी दो डिग्री सेल्सियस और तीन पॉइंट छः फ़ारेनहाइट के नीचे रखने के लिए काम करता है। देखो संयुक्त राष्ट्र संघ चाहता है कि भाई कि जो धरती का तापमान लगातार बढ़ रहा है ये कम हो, इसके लिए भी काम कर रहा है। यह दुनिया भर में लगभग दो अरब से दो अरब लोगों से ज़्यादा की क्या मदद करता है, जल के रूप में, पानी के रूप में क्या करता है, जलीय मदद कर रहा है। यह लगभग 145 मिलियन लोगों की मानवीय जरूरतों को पूरा करने के लिए यानी यानी 24.7 मिलियन डॉलर की अपील भी करता है। देखो जो संयुक्त राष्ट्र संघ है ना, कई बार ना पैसे से भी मदद करता है, हेल्प करता है कई प्रकार से, ठीक है। ये भी ये इसका क्या है, एक अच्छा काम इसको कह सकते हैं, सारे इसकी सफलताएं हैं। यह संघर्षों को रोकने के लिए कूटनीति का काम करता है और कुछ पचास देशों को अपने चुनाव के साथ एक वर्ष में सहायता प्रदान करता है। ये जो संयुक्त राष्ट्र संघ है भैया कूटनीति के जरिए क्या करता है, कहीं पर अगर युद्ध होने वाला है, कहीं पर संघर्ष, उसको भी रोकने का प्रयास करता है और इसमें भी इसको कई प्रकार से सहायता मिली है। संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसकी सफलता का अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि 12 शांति नोबेल पुरस्कार इसकी विशिष्ट एजेंसियों ने जीते हैं। भाई शांति जो संयुक्त राष्ट्र संघ ना, जो शांति का नोबेल पुरस्कार है, संयुक्त राष्ट्र संघ की जो कई सारी एजेंसियों जिसने जीत रखा है, यानी कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ कितना काम कर रहा है कई हर जगह पर। यानी इसका उद्देश्य क्या है? दुनिया विश्व में शांति और सुरक्षा स्थापित करना संयुक्त राष्ट्र का क्या है, मोटिव है, मोटो है, जो इसकी लाइन है, टैग लाइन है, शांति और सुरक्षा। पूरी दुनिया में क्या काम करता है? शांति और सुरक्षा स्थापित करने के लिए काम कर रहा है। ठीक है, अब हम बात करेंगे इसकी कमियां क्या हैं। भाई सफलता तो बहुत इसको मिली, लेकिन कमियां भी बहुत सारी हैं। कमियां कहाँ है? अब देखो अभी हमारे पड़ोसी देश में अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में तालिबान आ गया है, कुछ नहीं कर पाए, कुछ नहीं कर पाए, इन, इन लोगों का कुछ नहीं चला। उसी प्रकार से तुम लोगों ने सुना होगा यहाँ पर क्या बोलते हैं म्यांमार में, अरे म्यांमार में जब तानाशाही सरकार आ गई थी, क्या कुछ कर पाया यूनाइटेड नेशन? कुछ नहीं कर पाया। वहां पर ताली जो वहां पर जो म्यांमार में जो सरकार आई थी, जो तख्ता पलट के जो वहां पर सरकार लोगों को गोली मारती थी, इतनी हत्याएं हुई, यूनाइटेड नेशन सिर्फ अपील करता रह गया, भाई शांति बनाए रखो, शांति बनाए रखो, किसी ने कुछ नहीं सुनी। चीन, चीन ने जो किस पर, बर्मा पर कंट्रोल कर लिया, जिसे हम म्यांमार बोलते हैं, क्या कर पाया? कुछ नहीं कर पाया। संयुक्त राष्ट्र संघ अभी देखा होगा ना, किसमें, रूस में और यूक्रेन में युद्ध हो गया, किसी ने उसकी सुनी? कुछ नहीं सुनी, कुछ नहीं चला। क्या है ये हो रहा ना भाई। संयुक्त राष्ट्र संघ की बहुत सारी कमियां भी हैं। हमने सफलताओं की बात की, ये तो कमियां मैंने अभी प्रेजेंट टाइम की बता दूं। या देखो अफगानिस्तान में क्या हुआ, तालिबान आ गया है, तालिबान के लोग कुछ भी कर रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं है। संयुक्त राष्ट्र संघ बस चिल्लाता रहता है, बस बोलता रहता है शांति बनाए रखो, शांति बना। अरे शांति बनाए रखने के लिए ऐसे थोड़ी कोई शांति बनाए, मानेगा नहीं तो क्या करेगा। देखेगा 1970 में जब 190 देशों द्वारा परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी पर हस्ताक्षर किए गए तो सभी महाशक्तियों ने इस पर हस्ताक्षर किए। बाद में एनपीटी और आंशिक परमाणु संधि पर जैसे उत्तर कोरिया, इजराइल, पाकिस्तान, भारत ने परमाणु हथियार विकसित किए। इसने संयुक्त राष्ट्र संघ की अक्षमता वाले राष्ट्रों पर विनिमय को लागू करने के साथ परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए लक्ष्य को बढ़ावा। देखो कह रहे हैं भैया कि जो परमाणु है, जो परमाणु अप्रसार संधि पर सबने साइन कर दिए कि भाई न्यूक्लियर नहीं बनाना है, गोला बारूद नहीं बनाना, मिसाइल नहीं बनाना, परमाणु हथियार नहीं बनाना है, क्योंकि परमाणु मनुष्य के लिए खात्मे के लिए बहुत अच्छा नहीं है। तो वही कह रहे हैं कि जिन लोगों ने साइन कर दिया था, हस्ताक्षर कर दिया, बम नहीं बनाएंगे, परमाणु बम नहीं बनाएंगे, उन लोगों ने भी बम बना लिया। संयुक्त राष्ट्र कुछ नहीं कर पाया, देखता रह गया। अगला देखेगा 2002 में शांति अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय ने कई अप, आ, आ, युद्ध अपराधी पर मुकदमा चलाया, लेकिन कई अफ्रीकी नेताओं पर मुकदमा चलाने के लिए इनकी आलोचना की गई, जबकि पश्चिम की शक्तियों ने भी युद्ध अपराध किए। यानी कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र जो संघ है ना, पक्षपात करता है। अफ्रीका के कई सारे लोगों पर इसने मुकदमा चला दिया, लेकिन कह सकते हो जो पश्चिम के देश थे, जो शक्तिशाली देश थे, इन्होंने जो युद्ध किया उसके उस वो अपराध किए, उस पर ये कुछ नहीं कर पाए। पक्षपात भी कई बार कर देता भाई, जैसे क्या अमेरिका, अमेरिका का सपोर्ट कर देता हर मामले में। देखा होगा अभी कोरोना, कोरोना फैलाने का जो सारा आरोप लगा किस पर लगा? चीन पर लगा।
भाई सारे चिल्ला रहे थे कोरोना किसने फैला दिया, चाइना ने फैला दिया, चाइना ने फैला दिया। और चीन चीन में कोई जांच एजेंसी भी नहीं भेज पाई कि चीन ने फैलाया था कि कहाँ पर फैलाया था, चीन ने जान जानबूझ करके कोरोना फैला दिया है, क्या कर दिया कुछ पता ही नहीं चला। यूनाइटेड नेशन कुछ कर पाया, कुछ नहीं कर पाया भाई। कहने का मतलब कि जो ताकतवर आदमी, जो बड़े देश है ना, उनका कुछ नहीं कर पाता, गरीब आदमी के साथ इशारा करता है। यानी क्या कर पाया भाई, सबने आरोप लगना है भाई जो कोरोना है किसने फैलाया, चीन ने। तो भाई चीन ने जान के फैलाया या गलती से हो गया, कैसे हो गया, इसकी जांच होनी चाहिए थी ना, नहीं हो पाई ना, क्योंकि चाइना के चाइना माना भी नहीं होगा, यह सफलता है ना। आगे देखिएगा उन्नीस सौ तिरपन से लेकर के उन्नीस सौ इकसठ में सौ इकसठ के बीच महासचिव जो थे इसके जो थे, उन्होंने कहा था कि यूएन मानव जाति को स्वर्ग में ले जाने के लिए नहीं बनाया गया है, बल्कि मानवता को नरक से बचाने के लिए बनाया गया है।
हाँ सर, उस टाइम एक मुद्दा भी उठा था कि चीन और यूएसए का युद्ध हो सकता।
संयुक्त राष्ट्र ने कई हिंसक संघर्षों को हल किया है, युद्ध को रोकने का प्रयास किया है, लाखों लोगों की जान बचाई है, लेकिन इसे निराशाओं का भी सामना। यूनाइटेड नेशन के एक अध्यक्ष है, उसने क्या बोला था भैया, ये बोला था कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है ना, वो मानव को बचाने के लिए बना, स्वर्ग में ले जाने के लिए नहीं बना। भाई हम किसी को बचा पाएंगे, किसी को नहीं बचा पाएंगे, ठीक है। कह रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है ना, कई सारे युद्धों को रोकने में कामयाब रहा, कई सारे लोगों की हमने जान बचाई है, लेकिन कई बार हमको निराशा का भी सामना करना पड़ा है। कई बार हमारी चली नहीं, हमारी बात किसी ने मानी नहीं, वहां पर हमें क्या है, असफलता का सामना करना पड़ा। अगला, रवांडा में सौ दिन में लगभग आठ लाख से अधिक लोगों का नरसंहार हुआ। उन्नीस सौ पंचानवे में कह सकते हैं कि बोसिनियाई में कह सकते हैं वहां पर सुरक्षित क्षेत्र में हमले हुए, आठ हजार मुस्लिम पुरुषों और लड़कों का नरसंहार हुआ। सरफुरा में लगभग अनुमानित तीन लाख सूडानी नागरिक मारे गए। नाइजीरिया में कह सकते हैं कि बोको हरम में लगभग तेरह तेरह हजार लोगों की हत्या की गई। यहाँ पर यूनाइटेड नेशन कुछ नहीं कर पाया, इतनी लोगों की हत्या हुई, नरसंहार हुआ। अगले देखिएगा, बॉडी काउंट की एक हालिया रिपोर्ट से पता चला है कि इराक में एक लाख लोगों की मौत के अलावा अफगानिस्तान में लगभग दो लाख बीस हजार लोग मारे गए। अमेरिका की विदेशी नीति के परिणाम स्वरूप पाकिस्तान में लगभग अस्सी हजार लोग मारे गए, लेकिन फिर वहां पर भी संयुक्त राष्ट्र संघ कुछ भी नहीं कर पाया, नरसंहार होता रहा, लोगों का कत्लेआम होता रहा, संयुक्त राष्ट्र संघ कुछ भी नहीं कर पाया। ठीक है, यहाँ पर देखिए, हाल में कह सकते हैं इजराइल के गाजा में स्कूलों में, अस्पतालों में, घरों में दो सौ बाईस, दो सौ दो, लगभग बाईस सौ फिलिस्तीनी की हत्या कर दी गई। उनकी कार्रवाई की निंदा करते हुए मानवाधिकार ने संयुक्त राष्ट्र संघ की पूर्व सचिव नबी पिल्ले से कहा कि इजराइल गाजा में अपने सैनिक हमले में जानबूझकर के अंतर्राष्ट्रीय कानून की अवहेलना कर रहा था और विश्व शक्तियों के इस प्रकार से संभावित युद्धों अपराधों के लिए जवाबदेह होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद विफल रही क्योंकि इसने संयुक्त राज्य अमेरिका ने इजराइल के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। तो कह रहे हैं भाई कई बार संयुक्त राष्ट्र संघ विफल रहा है क्योंकि कई बार अमेरिका ना किसी पर कार्रवाई नहीं करता। अगर अमेरिका का कोई पक्षधर है ना, तो उसके खिलाफ कार्रवाई यूनाइटेड नेशन में नहीं हो पाती है। ये सच्चाई बात है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन में किसकी चलती है? अमेरिका की चलती है। अगर अमेरिका का कोई दोस्त है ना, तो अगर उसने गलत काम कर दिया ना, तो यूनाइटेड नेशन वहाँ पर कई बार फैसले नहीं सुना पाता है। ऐसा कई बार हो जाता है। वही बार बताए तो यूनाइटेड नेशन को अगर आप देखोगे कई जगह पर इसको असफलता का भी सामना करना पड़ा है। करें जैसे पिछले लगभग तिहत्तर वर्षों में भू राजनीति में काफ़ी बदलाव आया है, जो अंतर्राष्ट्रीय सुधारों के लिए कहता है, वैश्विक जरूरतों के लिए इक्कीसवीं सदी की चुनौतियों का सामना करने के लिए। यानी कह रहे कि यूनाइटेड नेशन में कई प्रकार के बदलाव होने चाहिए। यूनाइटेड नेशन जब बना था तो उस समय की परिस्थितियां अलग थीं, आज समय की परिस्थितियां अलग है। अगर यूनाइटेड नेशन में किसी प्रकार का बदलाव किया जाता तो शायद यह ज़्यादा कारगर हो सकता है। सदस्य सदस्य राज्य सुरक्षा परिषद में अभिमानी, गुप्त और अलोकतांत्रिक होने का आरोप लगाते हैं, लेकिन वीटो शक्तियों में परिवर्तन में का विरोध करते हैं। इस बीच शक्तिशाली देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र चार्टर का उल्लंघन संयुक्त राष्ट्र की प्रभावशीलता को कम करता है। कह रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र में जो शक्तिशाली देश है ना, वो संयुक्त राष्ट्र का जो चार्टर है, जो नियम है, जो कानून है, उसको मानते नहीं, उसको फॉलो नहीं करते। इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ का जो भाई इसका कानून है वह नाकामयाब हमें हमें होता हुआ दिखाई पड़ता है। इसलिए कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के देश ही कई बार संयुक्त राष्ट्र संघ की नियमों कानूनों को नहीं मानते हैं, इस कारण भी संयुक्त राष्ट्र संघ को असफलता का सामना करना पड़ता है। ठीक है, क्या नेक्स्ट चैप्टर हमारा क्या, चैप्टर नंबर थर्टीन, क्या अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठन। अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठन में हम क्या देखेंगे? विश्व बैंक को। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व बैंक को लेकर के। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे क्या है विश्व बैंक को। ठीक है, तो यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर विश्व बैंक है, देखिएगा विश्व बैंक क्या है, इसके संगठन और कार्य बताओ। देखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित विश्व बैंक सामूहिक विकास कार्यों के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रों तथा बैंकों और राष्ट्रीय सरकारों के साथ काम करता है। जो विश्व बैंक है इसकी स्थापना कब की गई है? उन्नीस सौ चौवालीस में की गई है। इसकी स्थापना कब की गई? जब इसकी स्थापना की गई थी। देखिएगा विश्व बैंक जिसे हम क्या वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानते हैं, क्या बोल रहा हूँ, विश्व बैंक जिसे हम वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानते हैं, दूसरे विश्व युद्ध के बाद अमेरिका सहित मित्र राष्ट्रों ने चाहा कि एक ऐसी संस्था का निर्माण हो जो युद्ध के प्रभाव को कम कर सके। भाई कह सकते हैं जब सेकंड वर्ल्ड वार होता है उसके बाद जो जो मित्र राष्ट्र हैं, जैसे कह सकते हैं कि मित्र राष्ट्र में कौन, जैसे अमेरिका है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, इन लोगों ने सोचा कि भाई जो युद्ध हो गया है इससे जो देश प्रभावित हुए हैं उन प्रभाव को कम करने के लिए क्या करना है, हमें किसी संगठन की स्थापना करनी है। तो कह सकते कि एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला, जिसमें विश्व के ज़्यादातर देश शामिल थे और कई सारे देश कह सकते सेकंड वर्ल्ड के बाद कमज़ोर हो गए, कईयों की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, कईयों की माली हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। तो आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए कह सकते हैं कि विश्व बैंक की स्थापना करने का प्रस्ताव किया गया।
इसी इसी तहत क्या होती है, ब्रिटेन वुड्स प्रणाली में बनाई गई है, जिसने निम्नलिखित संस्थाओं का निर्माण किया। और कहते हैं जो ब्रिटेन वुड्स प्रणाली होती है यहाँ पर कई सारी संस्थाओं का निर्माण किया जाता है और उसी में एक संस्था है विश्व बैंक। कौन सी संस्था है? विश्व बैंक। विश्व बैंक का निर्माण 1944 में किया गया था। क्या कर रहा हूँ भाई, जो विश्व बैंक उसका निर्माण कब किया गया? 1944 यानी 1944 में किया गया है, ठीक है। और इसका निर्माण पांच संस्थाओं से किया गया था, यानी इसके निर्माण में कौन कौन सी पांच संस्थाएं थी जिनको शामिल किया गया था। कौन कौन सी? अंतर्राष्ट्रीय विकास पुनर्निर्माण क्या है, अंतर्राष्ट्रीय विकास एवं पुनर्निर्माण बैंक था जिसमें शामिल किया गया था इसको। अगला क्या, दूसरा क्या है, अंतर्राष्ट्रीय विकास मंच, लिख लेना अंतर्राष्ट्रीय विकास मंच। तीसरा कौन है, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निकाय, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निकाय, ठीक है। जो चौथा था इसमें क्या था, बहुपक्षीय निवेश गारंटी संस्था, बहुपक्षीय निवेश गारंटी संस्था। मैं थोड़ा लिखने का प्रयास करता हूं लेकिन चलता नहीं, लेकिन सुन लेना, ठीक है। पांचवा क्या है, निवेश विवादों को सुलझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक। ये अगर किसी प्रकार का निवेश होता है या विवाद होता है उसको सुलझाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर यानी एक कह सकते हैं कि या बैंक की यहाँ पर स्थापना करने की क्या की गई है, बात की गई है, ठीक है। आप सुनिएगा, दूसरे विश्व युद्ध के बाद विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए कह सकते हैं कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर होता है तो कई सारे देशों की अर्थव्यवस्था जो थी भाई बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। तो इन देशों की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन और अल्पविकसित देशों के लिए भी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए कह सकते हैं कि इसके अलावा कार्य करने के लिए चुनौतियाँ थी और वर्ल्ड बैंक की स्थापना इसी के लिए की जाती है। नहीं कह सकते हैं कि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो कई सारे देशों की माली हालत खराब हुई, कई देशों में भाई भुखमरी है, बेरोजगारी है, गरीबी है, इन समस्याओं को दूर करने के लिए क्या होती है ताकि उनकी मदद की जाए, विश्व बैंक की स्थापना की जाती है। विश्व बैंक की स्थापना क्यों की गई, उसका रीजन क्या है? पहला कारण क्या है, गरीब देशों को गरीबी की कम की जाए। विश्व बैंक क्या करता है कि जो गरीब देश हैं, गरीब देशों की गरीबी कम करने के लिए इसका निर्माण किया गया है। उनको लगातार सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए, जो गरीब देश हैं उनके देश की क्या करना भैया, गरीबी कम करना है और उनमें सतत विकास, सस्टेबल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना है। दूसरा क्या है, युद्ध से प्रभावित देशों की समस्याओं को कम किया जाए। विश्व बैंक क्या करता है, जो युद्ध से प्रभावित देश थे उनमें अगर किसी प्रकार की समस्या है, जैसे भुखमरी है, गरीबी है, फूड की खाने की समस्या है, इस प्रकार की समस्या, तो इन समस्याओं को दूर करने के लिए रास्ते तलाशे जाएं। इस प्रकार की समस्याओं को दूर करने का काम कौन करता है, विश्व बैंक करता है। तीसरा, वैश्विक और क्षेत्रीय मुद्दे। अगर किसी प्रकार का वैश्विक मुद्दा है या क्षेत्रीय मुद्दा, जैसे जलवायु परिवर्तन है, कोई बीमारी है या विश्व विश्व व्यापार को प्रोत्साहित करने में कह सकते हैं कि इस सभी के लिए कह सकते हैं कि विश्व बैंक की स्थापना की गई थी। चौथा क्या है, देखिए फोर्थ नंबर क्या है, विकासशील देशों के अलावा अरब देशों में विकास के लिए भी मार्ग निकाले जाएं। कह सकते हैं कि विश्व बैंक क्या करता है कि भाई जो विकासशील देश हैं वो तो ठीक है डेवलप हो रहे हैं, लेकिन जो अरब के देश हैं जो बहुत ज़्यादा अल्प विकसित, यानी जिसको हम बोलते हैं कि अरब के जो देश हैं गल्फ कंट्री है, तो गल्फ कंट्री का बहुत ज़्यादा विकास नहीं होता। तो कहता कि जब इसकी स्थापना जो गल्फ कंट्री है उन कंट्रियों का भी क्या हो भाई विकास हो, उन कंट्रियों का भी डेवलपमेंट हो, ठीक है। विश्व बैंक कई, विश्व बैंक कोई निश्चित बैंक नहीं है। कह रहे हैं भैया कि जो विश्व बैंक है या कोई निश्चित बैंक नहीं है, बल्कि दो वैश्विक विकास संस्था I D I B क्या नाम है, दो वैश्विक संस्था कौन सी है, I B R D, I B R D और दूसरा क्या है I D A, I D A के मिलने से बनी है। यानी जो विश्व बैंक है दो संस्थाओं के मिलन से बना। कौन कौन सी संस्था है, आई बी आर डी और दूसरी कौन सी संस्था है, I D A, I D A, I D I B R D और I D A, ये दो संस्थाएं थी जिनसे मिलकर के कह सकते हो कि विश्व बैंक को बनाया गया है। और विश्व बैंक में कितने देश हैं, एक सौ पचासी देश शामिल हैं। कितने देश शामिल भाई, एक सौ पचासी देश इसमें आते हैं और इसके प्रत्येक संस्थाओं को अलग अलग कार्य करते हैं। यानी विश्व बैंक में जितनी संस्थाएं क्या करती हैं अलग अलग प्रकार से काम करती हैं, लेकिन उद्देश्य एक ही होता है। विश्व बैंक का काम क्या है भाई, सतत विकास को, सतत विकास को बढ़ावा देना क्या है विश्व बैंक का पहला काम है। सतत विकास को क्या करना, आपको बढ़ावा देना, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट को। आज के जो संसाधन है, आज के जो रिसोर्स हैं, आज की पीढ़ी उसको यूज कर सके और हमारी आने वाली पीढ़ियां भी जो संसाधन है, जो रिसोर्स हैं, उनको यूज कर सके। यही सतत विकास, सतत विकास को बढ़ावा देना क्या है, विश्व बैंक का काम है। अगले देखिएगा, I D B R D निम्न और मध्य दोनों प्रकार के देशों में आते हैं। यानी कह सकते हैं कि जो आई बी आर डी जो होता है, जो निम्न देश हैं, जो मध्यम देश हैं, इनमें सभी प्रकार के देश आते हैं और बहुत कम ब्याज पर। I D B R D जो होता है ना, ये बहुत कम ब्याज पर क्या देता है, लोन देता है, यानी ब्याज बहुत कम लेता है। कौन सी संस्था लेती है, आई बी आर डी क्या बहुत कम लोन लेती है, ठीक है, और कम से कम पैसे में दिया, लोन दिया जाता है आई बी डी आर डी में। कोई भी देश, गरीब से गरीब देश इसमें लोन ले सकता, पैसे ले सकता है। लेकिन I D A, I D A जो होता है इसमें सिर्फ गरीब देशों को शामिल किया गया है, जो ब्याज रहित ब्याज, यानी इसमें जो आप ब्याज, इसमें जो आप ऋण लेंगे उस पर किसी प्रकार का ब्याज नहीं लगता था। कौन सी मैं बता, पहले सुनो, I B R D, I B R D जो है, अगर आप इनसे ब्याज लेते हैं तो क्या करना पड़ेगा, इनसे अगर लोन लेते हो आपको ब्याज देना पड़ेगा, लेकिन कम पैसे में ब्याज लगेगा, ठीक है। और इसमें सभी देश शामिल होते हैं। लेकिन जो आई डी ए है। आईडीए एक जो संस्था है विश्व बैंक की, अगर आप इस इसमें इससे सिर्फ जो गरीब देश हैं, विकासशील नहीं, जो गरीब देश हैं, बहुत गरीब से गरीब देश हैं, इन देशों को क्या मिलता है भैया? ऋण मिलता है। इन देशों को ऋण मिलता है और इन देशों को जब ऋण मिलता है तो इन पर किसी प्रकार का क्या है, ब्याज नहीं लगता है, यानी इस पर ब्याज नहीं लिया जाता है। ठीक है, यही आपको बता रखना। I D B I B R D जैसे यहाँ पर यहाँ लिख रखा है, ठीक है, ये निगम है जो मैंने आपको बता रखा है ना, ये रहा। जैसे आई आई बी आर डी क्या करता है, जो निम्न आय वाले और मध्य वाले देशों उनमें विकास को बढ़ावा देता है, उनको ऋण देता है। ठीक है, इनको ऋण देता है। और जो गरीब देश होते हैं उनको, अगर जो गरीब देश होते हैं उनको कह, उनके लिए कह सकते हैं कि यहाँ पर जो संस्था बनाई गई आईडीए है, जो गरीब देशों को ऋण देती है, लेकिन इन पर किसी प्रकार का ब्याज नहीं लगता, विदाउट ब्याज के इनको दिया जाता है। ठीक है, बातें बता दो, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना कि जो मैं बता रहा हूँ। देखिए, विश्व बैंक, जो हमारा विश्व बैंक है ना, इसके पांच प्रमुख शेयर धारक हैं। क्या है? पांच इसमें शेयर धारक हैं। पता कौन कौन है विश्व बैंक में पांच प्रमुख शेयर धारक? एक तो भैया है अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, जापान और ब्रिटेन। यानी जो आपका विश्व बैंक है इसमें पांच शेयर धारक हैं। ठीक है, इनके अलावा उन्नीस सदस्यों का चुनाव जो होता है किया जाता है विश्व बैंक के लिए। इसके और अलावा क्या है, अन्य जो सद, उन्नीस सदस्य हैं इनका चुनाव किया जाता है किया जाता है। और विश्व बैंक में कितने सदस्य हैं? एक सौ पचासी जो कंट्री है इसकी क्या है, मेंबर हैं। किसकी? विश्व बैंक की। विश्व बैंक का अध्यक्ष जो होता है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर यानी गवर्नर का सम्मेलन की अध्यक्ष करता है। और विश्व बैंक का प्रधान भी नहीं कह सकते। विश्व बैंक का जो अध्यक्ष होता है उसको हम क्या बोलते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, यानी गवर्नर सम्मेलन की क्या करता है, अध्यक्षता करता है। कौन होता है? एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं। ठीक है, विश्व बैंक का जो अध्यक्ष होता है ना, संयुक्त राज्य अमेरिका का निवासी ही होता है। यानी जो देखिए, जो विश्व बैंक है ना, इसका अध्यक्ष वही आदमी बन सकता है जो अमेरिका का नागरिक है। बाकी अमेरिका का नागरिक ही विश्व बैंक का अध्यक्ष बनेगा, बाकी कोई व्यक्ति बन नहीं सकता है। ये इंपॉर्टेंट है, खासतौर से ये मैं बता दूं। ठीक है, अमेरिका का जो सदस्य है ना, वही भाई अध्यक्ष बनेगा, जो विदाउट अमेरिका कभी नहीं बन सकता है। इसका चुनाव अमेरिका के द्वारा ही किया जाता है। यही कारण है कि अमेरिका में इसमें सबसे बड़ा शेयर धारक है। विश्व बैंक में क्या भैया सबसे ज़्यादा पैसा किसका लगा विश्व बैंक में? अमेरिका का लगा है। तो अमेरिका का आदमी अध्यक्ष बनता है, वही बनेगा, कोई दूसरा को बनने नहीं देगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। विश्व बैंक का अध्यक्ष जो होता है ना, इसका चुनाव ना बोर्ड ऑफ गवर्नर्स द्वारा किया जाता है। जो विश्व बैंक का अध्यक्ष होता है ना, पांच वर्ष के लिए चुना जाता है। कितने साल के लिए भाई? पांच साल के लिए इसका सिलेक्शन किया जाता है। ठीक है, दो बार से ज्यादा इसके पद पर चुना नहीं जा सकता। कोई भी व्यक्ति ना सिर्फ दो बार विश्व बैंक का अध्यक्ष बन सकता है, दो बार से ज्यादा आप इसके अध्यक्ष नहीं बन सकते हैं। किसके? विश्व बैंक के। ठीक है, कार्यपालिका का निर्देशिका ही विश्व बैंक का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का गठन करती है। रोजमर्रा का काम करने के लिए सप्ताह में दो बार, यानी कह सकते हैं कि जो विश्व बैंक है सप्ताह में दो बार क्या करती है, मीटिंग करती है। रोजमर्रा के जो काम होते हैं, डे टू डे जो वर्क होता है उनको काम किया जाता है और सप्ताह में दो बार इनकी क्या होती है, बैठकें होती हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ लोग और भी होते हैं जो वर्ल्ड बैंक के कार्यकारी प्रबंधक और वरिष्ठ कर्मचारी होते हैं। विश्व बैंक में कुछ और लोग होते हैं जो उसकी संस्थाओं को संभालते हैं या काम करते हैं। यानी कह सकते हैं विश्व बैंक पर किसका दबदबा है, अमेरिका का, क्योंकि सबसे बड़ा क्या शेयर धारक वही अमेरिका का आदमी क्या होगा भाई, उसका अध्यक्ष बनेगा, बाकी कोई बन नहीं सकता है, ठीक है। ये विश्व बैंक के बारे में इंपॉर्टेंट था जो मैंने आपको बता रहा था। जो जो मैं पॉइंट एक्स्ट्रा बता रहा हूँ इनको लिख लो, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा हमारा क्या है, विश्व व्यापार संगठन, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखिएगा विश्व व्यापार संगठन उन्नीस सौ पंचानवे में बना है, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में सबसे युवा है, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित टैरिफ एंड ट्रेड सामान्य समझौते का उत्तराधिकारी है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन उन्नीस सौ सैंतालीस में व्यापार को बढ़ावा देने के लिए व्यापार बाधाओं को कम करे। देखो विश्व व्यापार संगठन इसलिए बनाया गया ताकि जो ट्रेड है, जो व्यापार है, उसको बढ़ावा दिया जा सके। नहीं व्यापार करने में जो रुकावट आती है, जो दिक्कत आती है, उस यानी व्यापार आसानी से हो सके, ट्रेड अच्छे से चले, इसलिए कह सकते हैं विश्व व्यापार संगठन। और जो विश्व व्यापार संगठन, इसका जो पुराना नाम है ना, उसका उसका नाम क्या पता है, उसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन का प्रस्ताव। इसका पहले पहले इसका जो स्थापना हुई थी पहले भी उन्नीस सौ सैंतालीस में ना, इसको डब्ल्यू टी ओ नहीं बोला जाता था, बल्कि इसको क्या बोला जाता था, यानी टैरिफ एंड ट्रेड सामान्य समझौते इसको बोला जाता था, और दूसरे संगठन के नाम से इसको बना था। और बाद में उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम क्या रखा गया, डब्ल्यू टी ओ, यानी विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन क्या करता है, पूरी दुनिया में जो व्यापार होता है, जो ट्रेड होता है, वही व्यापार आसानी से हो सके या ट्रेड आसानी से हो सके, कि यानी व्यापार में जो आने वाली बाधाएं होती हैं उन बाधाओं को कम करने के लिए क्या करता है विश्व व्यापार, यानी विश्व व्यापार क्या संगठन क्या करता है, काम करता है, ताकि खूब से ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। वही वार्ता वहीं समाप्त नहीं हो। उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तानवे में दूरसंचार सेवाओं का एक समझौता हुआ जिसमें 69 सरकारी उर, उर, उरुग्वे की व्यापक पर उदारीकरण और उपाय को एक सहमत हुए। उरुग्वे के दौरान की वार्ता बढ़ाए। एक ही वर्ष में 40 सरकारों ने सूचना प्रौद्योगिकी उत्पाद में टैरिफ मुक्त, देखो जो विश्व व्यापार संगठन क्या क्या काम करता है, टैरिफ मुक्त व्यापार हो, यानी अगर एक देश दूसरे देश में व्यापार करता है तो उसमें टैरिफ ना लगे, उसमें जो एक्साइज ड्यूटी होती है उसको कम करने की क्या करता है, वकालत करता है। कौन करता है, विश्व व्यापार संगठन, ठीक है। ये क्या करता है भाई, टैरिफ ना लगे या इस प्रकार की चीजें ना हो। विश्व व्यापार संगठन कह सकते हो कि जो जैसे भारत है भाई, भारत अगर चीन में अगर अपना कोई माल बेचता, प्रोडक्ट बेचता है, तो भारत जब ट्रेड करे, अपना माल बेचे, तो उसको किसी प्रकार की समस्या ना आए और जो हमारा व्यापार आसानी से हो सके। उसी प्रकार से कह सकते हैं जो चीन है, अगर उसको पाकिस्तान में अगर कोई प्रोडक्ट बेचना है, अगर कोई सामान बेचना है, तो आसानी से बेच सके, किसी प्रकार की बाधा, यानी व्यापार की बाधाओं को दूर करने के लिए कह सकते हो कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई और उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना की जाती है। इससे पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में बना था, लेकिन इससे पहले इसका क्या नाम था, इसका दूसरा नाम था, ठीक है, उस नाम से आया था। जो विश्व व्यापार संगठन है ये कृषि सेवाओं इन सभी चीज़ों को क्या करता है, बढ़ावा देने का काम करता है। इन सभी चीज़ों पर क्या करेगा, बढ़ावा देने का काम करता है। विश्व व्यापार संगठन के काम क्या है? विश्व व्यापार संगठन जो होता है ना, ये इसके जो निर्णय होते हैं सर्वसम्मति से लिए जाते हैं। विश्व व्यापार संगठन में अगर कोई डिसीजन होता है तो भाई जो सभी इसमें जितने सदस्य हैं सभी सदस्यों के निर्णय को शामिल करके कोई भी फैसला लिया जाता है। यहाँ पर बहुसंख्यक वोट भी शासन करता है, यानी अगर कोई फैसला, मान लो विश्व व्यापार संगठन में कोई फैसला लेना है तो जो सबसे ज़्यादा वोट जिस पर पड़ेगा, जिस यानी जिस अगर मान लीजिए कोई बात है, अगर उस पर सबसे ज़्यादा बहुमत है तो वही काम होगा, ठीक है। नहीं, बहुमत के आधार पर फैसले कौन लेता है, विश्व व्यापार संगठन। जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित मैत्री स्थल समिति जो हर दो साल में कम से कम बैठकें करती है, यानी विश्व व्यापार संगठन जो विश्व व्यापार संगठन कम से कम साल में दो बार क्या करता है, बैठकें करवाता है। एक वस्तु परिषद है, सेवा परिषद है और बौद्धिक संपदा अधिकार परिषद है, जो विश्व व्यापार संगठन की सामान्य परिषद की रिपोर्ट करती है। यानी जो अगर देखोगे वस्तु परिषद, सेवा परिषद, बौद्धिक संपदा क्या करती है, विश्व व्यापार संगठन जो होता है इसको रिपोर्ट करती है, यानी इसको रिपोर्ट देती है, ठीक है। अंत में कई कार्यकारी अधिकारी भी होते हैं। यदि कोई व्यापार विवाद होता है तो डब्ल्यूटीओ इसे हल करने के लिए काम करता है। कह रहे हैं भैया अगर व्यापार को लेकर के पूरी दुनिया में अगर किसी प्रकार की समस्या होती है, जो विश्व व्यापार संगठन इसका क्या करता है, समाधान करता है। उदाहरण के लिए कोई देश किसी अन्य देश के खिलाफ सीमा शुल्क के रूप में व्यापार अवरोध खड़ा करता है तो विश्व व्यापार संगठन संगठन उल्लंघन करता देश के खिलाफ प्रतिबंध लगा सकता है। जैसे मान लो कि कोई देश किसी देश में देश में अपना प्रोडक्ट बेचने जाता है, लेकिन वहाँ पर कोई देश उसको बेचने नहीं देता है या किसी प्रकार का व्यवधान करता है, तो विश्व व्यापार संगठन क्या करता है, उस देश पर आर्थिक प्रतिबंध भी लगा सकता है। क्या करता है, आर्थिक प्रतिबंध लगा सकता है भाई मेरे, एक ऐसा कार्रवाई कर देगा, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन जो है दो हज़ार सत्रह में अमेरिका सहित कई देशों में व्यापार पर अपने संरक्षणवादी रुख को मजबूत किया है। विश्व व्यापार संगठन का भविष्य बहुत जटिल है, का भविष्य जटिल बना हुआ है। दोहरा दौर दो, दोहरा दौर 2000 शुरू में होता है। इसने कृषि सेवाओं पर व्यापार में सुधार करने के लिए ध्यान केंद्रित किया। नवंबर 2021 में दोहा कतर में चौथे डब्ल्यूटीओ सम्मेलन में कह सकते हैं कि देशों सहित उभरते बाजारों में शामिल करने के लिए, यानी डब्ल्यूटीओ जो है कह सकते हैं व्यापार को लेकर के हमेशा अगर यानी व्यापार अगर कहीं पर ट्रेड हो रहा है, कहीं पर ट्रीटी हो रही है तो क्या है, आप हो नहीं देंगे। आप सब देखते होंगे ना कि भाई जब दिवाली आती है तो हम लोग क्या बोलते हैं, भाई जो चाइनीज है उनके उनके झाल झड़ियों का क्या करना, हमें बहिष्कार करना। लेकिन हमारी जो सरकार है वो चीन के साथ व्यापार क्यों नहीं खत्म कर पाती? क्योंकि भाई हमने क्या विश्व व्यापार संगठन में साइन कर रखा, हस्ताक्षर कर रखा है। भाई क्या है, भारत जो है उसने क्या साइन कर रखे विश्व व्यापार संगठन पे, इसलिए चाइना के साथ हमारा कोई विवाद होता है तो व्यापार चलता रहता है। चीन के साथ अगर हमारा युद्ध भी हो जाए, लड़ाई भी हो जाए, तब भी हमारा व्यापार चलता रहेगा, क्योंकि भारत ने भैया साइन कर रखा। कहाँ साइन कर रखा? विश्व व्यापार संगठन में। अगर हम लोग उनके साथ व्यापार बंद कर देंगे तो भारत पर आर्थिक प्रतिबंध लग जाएगा। उसी प्रकार से पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के साथ ही हमारा इतना ज़्यादा डिबेट है, आतंकवादी हमारे देश में भेज देता है, इतनी प्रकार की चीज़ें होती है, लेकिन फिर भी हम उसको रोक नहीं सकते हैं। पाकिस्तान के साथ फिर भी हमारा व्यापार चलता रहता है। रीजन क्या है? क्योंकि हमने भाई विश्व व्यापार संगठन में साइन कर रखा है कि हम व्यापार करेंगे, मना नहीं कर सकते हैं, चाहे युद्ध हो जाए चाहे लड़ाई हो जाए, लेकिन व्यापार चलता रहेगा, व्यापार को रोका नहीं जा सकता। अगर भारत व्यापार को रोक देगा ना तो क्या होगा, हमारे देश पर प्रतिबंध लग जाएगा। कौन लगाएगा? विश्व व्यापार संगठन लगा देगा। नहीं कह सकते कि विश्व व्यापार संगठन जो है व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ये हमेशा प्रयास करता है, या व्यापार में अगर किसी प्रकार की रुकावट है, समस्या हो, उसको कम करने का क्या करता है प्रयास, कौन करता है? विश्व व्यापार संगठन। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा क्या हमारा यूरोपीय संघ। देखिएगा यूरोपीय संघ क्या है? यूरोपीय संघ का उद्देश्य है शांति को बढ़ावा देना, एक अधिक आर्थिक और मौद्रिक प्रणाली, इसका जनादेश भी समावेश को बढ़ावा देता है। ठीक है, देखो एक, एक चीज मैं बता दूं, यूरोपीय संघ क्या, जो यूरोप के देश है ना, जो यूरोप के देश है ना, यूरोप में सत्ताईस देश हैं, और यूरोप के सत्ताईस देशों ने क्या आपस में मिलके क्या बना रखा है? यूरोपीय संघ बना रखा है। उन्होंने एक क्या बना रखा है? गुट बना रखा है। कितने? यूरोप के सत्ताईस देशों ने मिलकर के बना रखा है। और यूरोप के सत्ताईस जो देश है ना, कह सकते अपना संघ बना करके व्यापार को, अर्थव्यवस्था को, सामाजिक को, इन इस प्रकार की समस्या को दूर भी करते हैं और अपना व्यापार ट्रेड को भी क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, यानी आपस में सहयोग करते हैं। यूरोपीय संघ क्या है? यूरोप के सत्ताईस देशों का क्या है, एक प्रकार से ग्रुप है यूरोपीय संघ, जो आपस में क्या करते हैं, काम करते हैं। पश्चिमी सत्ताईस पश्चिमी और पूर्वी यूरोपीय देशों को मिला करके ये समूह बनाया गया है, जिसकी शुरुआत छह देशों ने की थी उन्नीस सौ पचास में, और अब इसमें कितने सत्ताईस देश हैं। इसने विश्व के सबसे बड़े आर्थिक एवं राजनीतिक समूहों का निर्माण किया है। यूरोपीय संघ विश्व का सबसे बड़ा जीडीपी है, यानी यूरोपीय संघ की जो जीडीपी है ना, सबसे बड़ी जीडीपी मानी जाती है और सबसे बड़ा बाजार है। विश्व के संसाधनों का नियंत्रण इस पर बहुत है, लेकिन शक्ति के दो सबसे महत्वपूर्ण यंत्र अर्थात सुरक्षा विभाग और सभी यूरोपीय संघ के पास नहीं है। इसके पास राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रख करके विश्व में अपनी एक खास पहचान रखता है। पेरिस जो कि फैशन की सिटी कही जाती है, यानी कह सकते हैं यूरोपीय संघ जो है वो एक बढ़ती हुई और बहुत बड़ी शक्ति है। ये कोई देश नहीं है बल्कि क्या है, एक संगठन है। यूरोपीय संघ क्या है, एक संगठन है। यूरोप के सत्ताईस देशों का क्या भाई संगठन है। आगे सुनेगा, यूरोपीय संघ के महाशक्ति के पास क्या तर्क है। देखो यूरोपीय संघ के पास क्या आर्थिक शक्ति है, पहली शक्ति कौन है इसके पास भी, आर्थिक शक्ति।
ठीक है, आर्थिक शक्ति, आर्थिक शक्ति क्या है? यूरोपीय यूनियन विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक अर्थव्यवस्था है। यूरोपीय यूनियन जो है, यूरोपीय संघ है, विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में इसको गिना जाता है और सबसे पूंजीवादी बाजार है। वर्ल्ड बैंक के अनुसार यूरोपीय संघ का औसतन उत्पादन 2015 में 12 ट्रिलियन डॉलर है। क्या है इसका जो जो व्यापार है, जो उत्पादन है, जो यूरोपीय संघ उत्पादन भी काफ़ी अच्छा कर रहा है और अर्थव्यवस्था इसकी बहुत ज़्यादा है। ये विश्व व्यापार में अमेरिका के एक तिहाई से अधिक हिस्सेदारी करता है, जो कि विश्व विश्व के निर्यातक और आयातक का अमेरिका से तीन गुना अधिक, यानी अमेरिका से ज़्यादा कह सकते हो कि ये क्या करता है, व्यापार करता है। अमेरिका से ज़्यादा व्यापार कौन करता है? यूरोपीय संघ करता है, यूरोपीय यूरोप के सत्ताईस देशों का जो समूह है। ठीक है, आगे सुनेगा, दुनिया के विभिन्न देशों में मौजूद देशों से तीन गुना अधिक है। विभिन्न देशों में मौजूद देशों की विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का व्यापार करता है। कह सकते हैं जो यूरोपीय संघ है कई प्रकार की जो चीज़ें होती जो वस्तुएं होती उनका क्या करता है, व्यापार कर रहा है। यूरोपीय संघ की अपनी साझी मुद्रा, यूरोपीय संघ के लोगों ने अपनी करेंसी बना रखी, मुद्रा बना रखी। भाई दे, हर देश की तुमने मुद्रा सुनी होगी ना, तो एक ऐसा संघ है, एक ऐसा ग्रुप है जिसकी क्या है, मुद्रा है, रुपया चलती है। यूरोपीय यूरोपीय जो यूरो, जिसको क्या बोलते हैं यूरो, आप सबने सुना होगा ना, यूरो सबसे महंगा होता है ना डॉलर से, अमेरिकी डॉलर से महंगा कौन है भैया? यूरो। यूरो क्या, यूरो क्या है? यूरोपीय जो संघ है उसकी करेंसी, उसकी मुद्रा है, सबसे महंगी जो मुद्रा दुनिया भर की क्या है, यूरो कह सकते हैं। यूरो का एक बड़ा नाम है यूरो, जो काफ़ी महंगी मानी जाती है मुद्रा है, जो अमेरिकी डॉलर से भी क्या है, बड़ी है, या चुनौती इसको दे रही कह सकते हैं। यदि हम देखें तो ज़्यादातर जो यूरोपीय संघ है ये बहु बहु अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां भी यूरोपीय संघ के सदस्य राष्ट्रों जो कि वैश्विक स्तर पर अपनी पकड़ को ज़्यादा मजबूत करे, यानी यूरोपीय संघ जो कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अपनी जो पकड़ है, अपनी जो साझेदारी है उसको मजबूत कर रहा है। यूरोपीय संघ का राजनीतिक शक्ति के रूप में इसकी राजनीतिक शक्ति क्या है, राजनीतिक शक्ति क्या है? यूरोपीय संघ के सदस्य राजनीतिक नजरिए से वैश्विक स्तर पर सफल रहे हैं। इसके ज़्यादातर देश में मैं कह सकते हैं लोकतंत्र है। यूरोपीय संघ में जितने देश हैं इसमें सभी देशों में लगभग हमें क्या देखने को मिलता है, लोकतंत्र है, यानी इनके देशों में हमें डेमोक्रेसी दिखाई पड़ती है। इसके अलावा यूएनओ के साथ सदैव इसने आ, आ, राजनीतिक शांति की बात की। जिस प्रकार से यूनाइटेड नेशन हमें शांति की बात करता है, सुरक्षा की बात करता है, तो उसी प्रकार से जो यूनाइटेड नेशन है यह भी हमेशा किसकी बात करता है, शांति और सुरक्षा की बात करता है। ठीक है, यूरोपीय संघ भी शांति और सुरक्षा की बात करता है। ठीक है, पहले ही सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य थे, लेकिन 2016 में ब्रिटेन ने अपनी सदस्यता का क्षेत्र यूरोपीय संघ से अलग कर दिया है, जिसको हम क्या बोलते हैं, निषेध अधिकार वाला राष्ट्र बन गया। देखो एक आप सबने सुना कि जो आप सुना होगा कि जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन ने क्या कर दिया था, एग्जिट कर दिया है। कहाँ से? यूरोपीय संघ से अलग हो गया है।
अब क्या है, यूरोपीय संघ के पहले ऐसे दो देश थे जिनके पास क्या थी, वीटो पावर थी। किसके पास, एक तो फ्रांस के पास, दूसरा ब्रिटेन के पास। लेकिन जो ब्रिटेन है अब वो यूरोपीय संघ से क्या हो गया, अलग हो गया। अब यूरोपीय संघ में सिर्फ एक देश है जिसके पास वीटो पावर है, उसका नाम क्या है, फ्रांस। अभी भी यूरोपीय संघ में ऐसा देश है जिसके पास क्या भैया वीटो पावर है, ठीक है। अगले देखिएगा, लेकिन फिर भी यह अपनी भूमिका को अच्छी तरह निभा रहा। यूरोपीय संघ अपनी संसद, न्यायालय, झंडा, एकल मुद्रा, सभी राज्यों के लिए सीमाओं के आर पार बिना पासपोर्ट के आज वीजा के आवागमन के। देखो यूरोपीय संघ के जितने देश हैं ना, ये इनके देशों में आराम से आप नागरिक आ सक, आ जा सकते हैं, किसी प्रकार की रुकावट नहीं है। अगर कि, कोई सी आप मान लीजिए किसी यूरोपीय संघ का कोई व्यक्ति है ना, सदस्य है, तो किसी देश में भी जा सकता है, कोई रुकावट नहीं। यूरोपीय संघ ने अपनी मुद्रा बना रखी है, अपना न्यायालय बना रखा है, अपना झंडा भी बना रखा है, ठीक है। ये सभी प्रकार की चीज इसने बना रखी है। संसद भी इसने अपनी बना रखी, यूरोपीय संसद है। उसी प्रकार से बताया जाता है कि यूरोपीय जो संघ है अपना संविधान भी बना रहा था, अपना कॉन्स्टिट्यूशन भी बना रहे थे, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बन नहीं पाया है। अगर हम, हम इसकी भौगोलिक स्थिति की बात करें तो यूरोपीय जो संघ है इसके पास लगभग 40 लाख वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। क्षेत्रफल भी इसके पास बहुत ज़्यादा है यूरोपीय संघ के पास हम बात करते हैं, जो कि विश्व के देशों में 7वें नंबर पर आता है। यदि कोई देश बढ़ता है तो इसका भौगोलिक क्षेत्रफल बढ़ेगा। इसके पास पेट्रोलियम विशाल संसाधन का भंडार है, यानी जो यूरोपीय संघ है इसके पास भैया बहुत सारा पेट्रोलियम है, बहुत सारा विशाल भंडार इसके पास क्या होता है, हमें पाया जाता है। अगर मैं जनसंख्या की बात करूँ तो यूरोपीय संघ की जो जनसंख्या है इसके पास लगभग 46 करोड़ है, जो कि विश्व की जनसंख्या का 7.6% है। चीन भारत के बाद यह तीसरी नंबर पर आता है। नहीं, अगर हम लोग जनसंख्या की बात करें, जो यूरोपीय संघ है जनसंख्या में कितने नंबर पर आता, नंबर थर्ड पर आता है। इसकी पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है। अगर हम इसकी तकनीकी शक्ति की बात करें तो यूरोपीय संघ के पास कई सारी तकनीकी शक्तियां हैं। यूरोपीय संघ के सदस्य जो हैं कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय, यानी कह सकते हैं इन्होंने क्या अंतरिक्ष में अपना स्टेशन बना रखा है। उसी प्रकार से जो यूरोपीय संघ है इन्होंने अपनी स्पेस एजेंसी बना रखी है जिसके जरिए अंतरिक्ष में काम कर रहे हैं। अगर हम इसकी बात करें, इनका जो ढांचा है, इन्होंने कह सकते हैं यूरोपीय संघ जो है इन्होंने अपनी संघ की कार्य प्रणाली के लिए कई प्रकार के अंग बना रखे हैं। जैसे यूरोपीय परिषद है, क्या बना रखी है, यूरोपीय यूनियन परिषद बना रखी है, यूरोपीय संसद है, यूरोपीय आयोग है, इन्होंने अपना कोर्ट भी बना रखा है, ठीक है। और इनका क्षेत्रीय समिति भी है, आर्थिक सामाजिक समिति भी है, ठीक है। ये क्या है, यूरोपीय संघ, यूरोपीय जो संघ है अगर आप देखो तो काफी आगे है। वही मैं पॉइंट बता रहा हूँ, वही वही पॉइंट आपको क्या करना है इसमें शामिल करना, जो जो मैं चीजें आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये सारी चीजें जो मैं बता रहा हूँ एक नोट्स है मेरे पास, उसी से जो मैंने लिख रखा है, ठीक है। ये नोट्स मैं आप टेलीग्राम में जरूर सेंड कर दूंगा, वहां से आप इसको जरूर देख लेना ताकि आपको यूरोपीय जो संघ है अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है।
फोर्टीन हमारा क्या है, क्षेत्रवाद और नव क्षेत्रवाद। यहाँ पर हम सबसे पहले क्षेत्रवाद को समझते हैं। ध्यान सुनिएगा, क्षेत्रवाद होता क्या है। देखिएगा, एक भौगोलिक क्षेत्र के सीमा के भीतर, जैसे कोई एक भौगोलिक क्षेत्र की सीमा है, जैसे मान लो मान लो एक कोई देश है या मान लो कोई द्वीप है, ठीक है, एक भौगोलिक क्षेत्र है, जैसे मैंने ये बताया भैया हमारा भौगोलिक क्षेत्र है, इसके भीतर सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक इसकी जो गतिविधियां हैं, इनके जो सिद्धांत है, ठीक है, इसमें कई राज्य शामिल होते हैं। ठीक है, कह सकते हैं कि एक भौगोलिक सीमा के अंदर जितने भी राज्य हैं या जितने भी देश हैं वह आपस में मिल मिलजुल करके राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक सभी गतिविधियों क्या करते हैं, उसमें शामिल होते हैं। दुनिया के एक ही क्षेत्र एक ही क्षेत्र के कई देश आपस में सहयोग करते हैं और एकीकरण की प्रक्रिया करते हैं, तो हम इसको क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद बोलते हैं। एग्जाम्पल थ्रू बताऊं, जैसे मान लो आप सब बोलते हैं हमारा जो देश है साउथ एशिया में है ना, हम क्या बोलते हैं दक्षिण एशिया में भारत स्थित है। तो दक्षिण एशिया के दक्षिण एशिया में कौन कौन से देश हैं, जैसे भारत है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, मालदीव है, ठीक है, ये सारे देश क्या हैं, दक्षिण एशिया के देश हैं। अगर मान लो ये दक्षिण एशिया के देश जो हैं आपस में मिलजुल करके ट्रेड करें, व्यापार करें या तरक्की करें, हम इसको क्या बोलते हैं, एक क्षेत्रवाद है। इसको हम क्या बोलते हैं, क्षेत्र। यानी एक भौगोलिक सीमा के अंदर जितने देश हों वो अपने राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक मिल करके अपने समन्वय करते हैं और एक दूसरे को अगर सपोर्ट करते हैं, हम उसको क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद। अरे क्षेत्रवाद सिर्फ एक अंतरराष्ट्रीय संबंधों में क्षेत्रवाद, बल्कि भाषा क्षेत्रवाद होता है। भाषा क्षेत्रवाद हम समझते हैं, जैसे मान लो अगर मैं एग्जांपल बताऊं ना, जैसे मान लो भाई कोई अगर पंजाब पंजाब का व्यक्ति है, तो अगर वो पंजाबी को लेकर के उसमें इंटेग्रिटी है, वो पंजाबी की बात करता है, ऐसा वैसा है, पंजाब के लोग जैसे अपनी भाषा को लेकर के, यानी भाषा को लेकर के जो पंजाब बना है, तो क्या है, भाषा क्षेत्रवाद हम इसको बोलते हैं। क्या बोला जाता है, भाषा क्षेत्रवाद। बल्कि राज्य क्षेत्रवाद भी होता है, जैसे अगर कोई राज्य है अपनी चीजों को लेकर के आपस में ट्रेड करता है, व्यापार करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, राज्य। यहाँ पर अंतरराष्ट्रीय संबंध में क्षेत्रवाद का मतलब क्या होता है कि जैसे मैंने बताया कि भाई जैसे यूरोप है, जैसे अभी बताया था यूरोप था ना, यूरोप के जो देश हैं सत्ताईस देश हैं, उन्होंने क्या कर लिया है, अपना एक ग्रुप बना लिया। क्या बना है, यूरोपीय संघ है। अरे भैया यूरोपीय संघ जब बना लिया है तो क्या है, आपस में मिलजुल के क्या करें, राजनीतिक है, सामाजिक है, आर्थिक है, अपना सारा काम कर रहे हैं, एक दूसरे के सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक रूप से। तो क्या है, ये क्षेत्रवाद है। यानी आप एक क्षेत्र के, यानी एक देश, यानी एक इलाके में, एक क्षेत्र में जितने राज्य हैं या जितने देश शामिल हैं, वह दे, वह देश आपस में मिलकर क्या क्या करते हैं, सहयोग करते हैं, एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं, आपस में व्यापार करेंगे, ट्रेड करेंगे, राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से या सैनिक रूप से क्या करते हैं, एक दूसरे का मदद करते हैं, एक दूसरे का अगर सपोर्ट करते हैं, तो हम इसको क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद बोला जाता है। ठीक है, ये क्या है? क्षेत्रवाद है, ठीक है। अब हम बात करें क्षेत्रवाद क्या है। क्षेत्रवाद ये कह सकते हैं जो रीजन होता है, यानी जो क्षेत्र होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? रीजन। एक भौगोलिक क्षेत्रफल होता है। क्षेत्रवाद में क्या था भाई, एक कोई ना कोई क्षेत्रफल होगा, एक क्षेत्र है, जैसे मान लो हमारा क्षेत्र है जिसको हम क्या बोलते हैं? रीजन है, ठीक है। महाद्वीप के अन्य क्षेत्रों की पहचान करने की प्रवृत्ति होती है, यानी क्षेत्रवाद की कौन कौन से रीजन। जैसे मान लो एक क्षेत्र है, इस क्षेत्र में मान लो एक देश, दो देश, तीन देश, चार देश, इस प्रकार से क्या है देश हैं। और ये जितने देश हैं क्या इन्होंने आपस में मिलकर के क्या बना लिया, एक अपना ग्रुप बना लिया है। और आपस में क्या करते हैं, सहयोग करते हैं, मदद करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। यही क्या है, क्षेत्रवाद इसको बोला जाता है। क्षेत्रवाद के उदाहरण क्या है, उदाहरण एग्जाम्पल जिसको हम बोलते हैं। क्षेत्रवाद का उदाहरण क्या है, यूरोपीय संघ। अभी मैंने बताया ना यूरोपीय संघ क्या है, क्षेत्रवाद का उदाहरण है। कब बना था? उन्नीस सौ बानवे में। क्षेत्रवाद का दूसरा उदाहरण कौन सा है भाई? अफ्रीकी संघ। अफ्रीका के देशों ने जो अपना संघ बना लिया इसको हम क्या बोलते हैं? अफ्रीकी संघ इसको बोला जाता है। अफ्रीका के देशों ने जो अपना संघ बना लिया उसको हम क्या बोलते हैं? अफ्रीकी संघ। तीसरा एग्जाम्पल क्या है? अमेरिकी राज्यों का संगठन। अमेरिकी राज्यों का जो संगठन है इसको हम क्या बोलते हैं? ये भी एक प्रकार का क्या क्षेत्रवाद है ना। अमेरिका के देश जो अमेरिका जो आसपास के जो देश हैं वो आपस में मिलकर, अमेरिका के आसपास के जो देश हैं उन्होंने मिलकर क्या कर लिया है, आपस में ट्रीटी कर ली है, संबंध कर लिया है, आपस में एक संघ बना लिया है। तो क्या है, ये भी एक प्रकार का क्या है, क्षेत्रवाद है। उसी प्रकार से देखोगे आसियान, आसियान जो बना है ये भी क्या है, एक प्रकार का क्षेत्रवाद है। ये भी इसको हम क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद ही बोला जाता है, ठीक है। ये सारा क्या है, क्षेत्रवाद के एग्जाम्पल हैं। अगला देखिएगा, क्षेत्रवाद जो होता है किस प्रकार से होता है, सामाजिक सांस्कृतिक समानता की बात करता है। यानी एक क्षेत्र के, एक क्षेत्र में जितने देश होंगे वह आपस में मिलजुल करके सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक एक दूसरे में क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं, मदद करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं और कह सकते हैं कि आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। पड़ोसी राज्यों के बीच में भाषा, धर्म, इतिहास के बीच में वैचारिक विश्वास पड़ता है। नहीं कह सकते कि एक क्षेत्र में जो देश होते हैं ना, एक क्षेत्र में मान लो कि जितने देश हैं ये आपस में क्या करेंगे, भाषा के आधार पे, धर्म के आधार पे, इतिहास के आधार पे और विचारों के आधार पे क्या होती है, इनमें समानता पाई जाती है। सभी क्योंकि एक समान होंगे। ये भी क्या प्रकार का भाई क्षेत्रवाद की पहचान है। क्षेत्रवाद की पहचान के रूप में हम क्या यूरोपीय संघ को कह सकते हैं। यूरोप के जितने सदस्य हैं क्या है भाई, यूरोप के जितने सदस्य हैं, यूरोप के सत्ताईस देशों ने क्या अपना एक क्या ग्रुप बना लिया, यूरोपीय संघ बना लिया और क्या करते हैं, आपस में ट्रेड करते हैं, आपस में व्यापार करते हैं, ठीक है, या एक दूसरे की मदद करते हैं। ये यही क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद बोला जाता है। यही हमारा क्या होता है, क्षेत्रवाद, ठीक है। अगला जो इसमें हमारा जो क्षेत्रवाद है उसमें हम देखेंगे क्षेत्र, आर्थिक क्षेत्रवाद क्या होता है, यही इंपॉर्टेंट है। एक आर्थिक क्षेत्रवाद, ये इसकी नौ क्षेत्रवाद कह सकते हो। आर नौ क्षेत्रवाद को ही आर्थिक क्षेत्रवाद बोला जाता है।
क्या कह सकते हो, नव क्षेत्रवाद को ही आर्थिक क्षेत्रवाद कहा जाता है। तो आर्थिक क्षेत्रवाद क्या होता है, ध्यान सुनेगा, समान भौगोलिक क्षेत्रों के बीच में, राज्यों के बीच में जो आर्थिक सहयोग होता है। जैसे मैंने बोला था कि भाई एक क्षेत्र है, बोलो हाँ, उसमें कई सारे देश हैं, ठीक है, एक क्षेत्र में क्या है, कई सारे देश हो गए, लेकिन एक जो देश है एक भौगोलिक सीमा के अंदर में एक क्या आर्थिक आधार पे क्या है, आर्थिक आधार पे जब एक दूसरे का सहयोग करते हैं, मदद करते हैं, यानी आर्थिक आधार पे क्या करते हैं, उन्होंने अपना ग्रुप बना रखा है और आर्थिक आधार पे क्या एक देश दूसरे देश में क्या करता है, व्यापार करता है, एक देश दूसरे देश में जब ट्रेड करता है, इसको हम क्या बोलते हैं, नव क्षेत्रवाद। नव क्षेत्रवाद में आर्थिक गतिविधियों पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है, ठीक है। क्या कहते हो, जो नव क्षेत्रवाद होता है यानी एक क्षेत्र में जितने देश हैं या एक इलाके में जितने देश होते हैं वो आपस में मिलजुल के आर्थिक गतिविधियों को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। क्या बना लेते हैं, अपना ग्रुप बना लेते हैं, एक अपना संघ बना लेते हैं और सभी क्या करते हैं, आर्थिक आधार पे क्या करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। उन देशों में कह सकते हो कि आपस में व्यापार करेंगे, आपस में ट्रेड करेंगे, आपस में चीज़ों करते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, नव क्षेत्रवाद या आर्थिक क्षेत्रवाद बोला जाता है, ठीक। आगे देखिएगा, क्षेत्रीय एकीकरण की भावना होती है। जब क्षेत्र नव क्षेत्रवाद आता है तो क्या होता है, क्षेत्रीय एकीकरण होता है, यानी जो एक ही क्षेत्र के जो देश हैं आपस में मिल जाते हैं, उनमें क्या होती है, एकता होती है। नव क्षेत्रवाद का आगमन कब से माना जाता है, 1990 से। 1990 से माना जाता है कि नव क्षेत्रवाद आया। और नव क्षेत्रवाद में क्या होता है, आर्थिक क्षेत्रवाद है। और आर्थिक आधार पे क्या आपस में ट्रेड करते हैं, आपस में व्यापार करते हैं, आपस में चीजों को करते हैं, यही हमारा क्या है, नव क्षेत्रवाद है। क्षेत्रीय व्यापार लोबी करते हैं, यानी क्षेत्र के आधार पर क्या करते हैं, अपने व्यापार को बढ़ाने का प्रयास करते हैं। नव क्षेत्रवाद में क्या होता है कि एक भौगोलिक सीमा के अंदर में जितने देश हैं, जैसे मान लो भाई बहुत सारे देश हैं एक भौगोलिक इलाके में, ठीक है, क्या करेंगे, आपस में आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाने का क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, ताकि उनकी अर्थव्यवस्था अच्छी हो, जीडीपी अच्छी हो, उनका व्यापार अच्छा हो, उनको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ। इसी को हम क्या होते हैं, आर्थिक क्षेत्रवाद बोला जाता है, ठीक है। और आर्थिक क्षेत्रवाद में क्या होता है, यहाँ पर मुक्त व्यापार होता है। क्या होता है, मुक्त व्यापार। जो देश होते हैं वो आपस में क्या करते हैं, फ्री ट्रेड करते हैं। आर्थिक क्षेत्रवाद में क्या होता है भैया, फ्री ट्रेड होती है। जैसे मान लो आप एक क्षेत्र है, उसमें जितने देश होंगे क्या करेंगे, एक देश दूसरे देश में क्या करे, अपना सामान बेचेगा, अपनी चीजों को बेचेगा, लेकिन वहां पर किसी प्रकार का शुल्क नहीं लगता है, मुक्त व्यापार किया जाता है आर्थिक क्षेत्रवाद में जितने देश होते हैं शामिल होते हैं एक क्षेत्र के, ठीक है। दूसरा क्या, सीमा शुल्क संघ होते हैं। क्या होते हैं, सीमा शुल्क संघ का गठन किया जाता है, यानी कॉमन बाजार बनाए जाते हैं। जो आर्थिक क्षेत्रवाद में क्या होता है, एक क्षेत्र में जितने देश हैं उनके लिए एक कॉमन बाजार बनता है। क्या बनता है, एक कॉमन बाजार होता है, और उसके जो नियम कानून होते हैं वही देश क्या करते हैं, फिक्स करते हैं, वही डिसीजन लेते हैं, ठीक है। इनके लिए क्या बनता है, कॉमन बाजार।
नव क्षेत्रवाद में जितने देश होते हैं वो क्या करते हैं, अपने लिए एक कॉमन बाजार यानी एक सामान्य बाजार बनाते हैं, सभी फैसले उसी आधार पर लेते हैं। आर्थिक क्षेत्रवाद में क्या, जो उसमें देश शामिल है उनके लिए कॉमन बाजार की स्थापना की जाती है। जैसे श्रम और पूंजी की आवाजाही होती है, यानी जो नव क्षेत्रवाद में क्या होता है कि एक देश का आदमी दूसरे देश में जाएगा, दूसरे देश तीसरे देश में जाएगा, यानी श्रम और पूंजी की आवाजाही आ, आसानी से होती है। उच्च स्तर पर आर्थिक विकास होता है। आर्थिक यानी नव क्षेत्रवाद में क्या होता है कि जो देश होते हैं वह उच्च स्तर पर क्या करते हैं, आर्थिक विकास करते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं। और नव क्षेत्रवाद में क्या होता है कि इनके लिए एकल बाजार होता है। नव क्षेत्रवाद में जब आर्थिक क्षेत्रवाद होता है, इनके जितने देश शामिल होते हैं वो क्या बनाते हैं, एकल बाजार बने, यानी यानी वन मार्केट की बात करते हैं, यानी क्या मानते हैं, एक एक ही फैसले ले जाते हैं इसमें, ठीक है, वन मार्केट बनाने का प्रयास करते हैं। तो यही क्या आपका क्षेत्रवाद है और नव क्षेत्रवाद। नव क्षेत्रवाद को ही आर्थिक क्षेत्रवाद बोला जाता है। क्षेत्रवाद में क्या था कि भाई क्षेत्रवाद में क्या आर्थिक है, सामाजिक है, राजनीतिक है, सांस्कृतिक है, सभी गतिविधियों को बढ़ावा दिया जाता है। लेकिन जो नव क्षेत्रवाद है यानी जो आर्थिक क्षेत्रवाद होता है, इसमें सिर्फ आर्थिक जो गतिविधियां होती हैं, जो ट्रेड होता है, जो व्यापार होता है, इन्हीं सिर्फ इन्हीं गतिविधियों को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। चैप्टर देखिए क्या है, chapter number four. Chapter number four क्या है, यथार्थवाद। ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हो सकता है और इसके बारे में आपको मैंने पहले चैप्टर में पढ़ाया था, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसको बड़े अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, डीप में इन चीज़ों को यहाँ पर बता रखा है, ठीक है। खास तौर से हम यहाँ पर यथार्थवाद और नव यथार्थवाद को देखेंगे, ठीक है। शास्त्रीय यथार्थवाद ही यथार्थवाद है, मैं बता दूं, जो यथार्थवाद है उसी को हम शास्त्रीय यथार्थवाद बोलते हैं या परंपरागत यथार्थवाद बोला जाता है, ठीक है। और नव यथार्थवाद, इन दोनों चीज़ों को हमें यहाँ पर देखना है क्या होता है। देखिएगा, सबसे पहले हम देखते हैं कि यथार्थवाद की मुख्य धारणा क्या है, यथार्थवाद क्या कहता है। तो यथार्थवाद क्या कहता है भाई कि राज्य अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के मुख्य करता है, यानी जो पूरी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है, ध्यान सुना, यथार्थवाद कहता है कि जो पूरी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है यह राज्य ही इसको चला रहे हैं, राज्य इसके क्या है, करता है। अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था, कहने का मतलब कि जो अंतर्राष्ट्रीय में जो को, कोई भी काम हो रहा, चाहे राजनीतिक है, सामाजिक है, आर्थिक है, कोई भी काम होता है तो जो राज्य हैं यानी जो देश हैं उन्हीं के जरिए पूरी अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था है वह चलती है, ठीक है। पूरी जो व्यवस्था है यानी राज्य ही कह सकते हैं कि उसके शक्ति होते हैं, राज्य के जो डिसीजन होते हैं, जो फैसले होते हैं, यानी पूरी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को कौन चलाता है, राज्य चलाता है। पहली बात यह है, एक क्लियर एक पॉइंट में बता दिया है कि यथार्थवादी ये कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की जो करता है क्या है, राज्य है।
राज्य का ही क्या है सबसे ज़्यादा प्रभाव किस पर पड़ता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर। राज्य जैसे होंगे, राज्यों का स्वभाव जैसे होगा, राज्यों का नेचर जैसे होगा, उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था भी बन जाएगी। उसी प्रकार से जो अंतर्राष्ट्रीय चीजें होंगी, यानी राज्य का जैसा नेचर होगा वैसा नेचर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का बन जाएगा। यानी राज्य, राज्य की जैसी जैसी सोच होगी या राज्य ही क्या अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को चलाता है, इस बात को कह रहे हैं पहले पॉइंट में। दूसरा, आईआर अपने चरित्र में अराजक है। कहते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाएं हैं वो अराजक है। कहने को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में कई सारी कमियां। देखो, यथार्थवाद में अराजकता को अंतर्राष्ट्रीय संबंधियों को परिभाषित करती है। अराजकता का अर्थ है कि संप्रभु राज्य के मध्य अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को लेकर के प्रबंधित करने की व्यवस्था में कोई केंद्रीय अधिधारणा या विश्वास सरकार नहीं है। विभिन्न राज्य एक दूसरे के प्रति अविश्वास रखते हैं और जो सुरक्षा की भावना से बाहर हैं। देखो, कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है उसमें कोई देश किसी देश पर विश्वास नहीं करता है। क्या है, क्या है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में क्या अराजकता है, क्या है, किसी प्रकार का संबंध नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो भी देश है एक दूसरे पर विश्वास नहीं करता है, बल्कि एक दूसरे पर कब्जा कर ले, कब्जा जमा ले या एक दूसरे का कंट्रोल कर ले, इस प्रकार की भावना रखता है। और कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की कोई अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो है उसमें कोई विश्व सरकार नहीं कि उस सभी लोग उसके नियम या कानूनों को फॉलो, फॉलो करें माने, बल्कि सभी राज्य जो है ना अपने अपने अनुसार चलते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध में। भाई हर देश ना अपने अकॉर्डिंग काम करता है, हर देश किसी को ही मान, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का किसी प्रकार का किस, किसी पर कोई असर नहीं पड़ता। अराजकता का मतलब ये होता कि सभी अपने मन की कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में कह सकते हैं जिस प्रकार व्यक्ति अपने मन की करता है, अपने मन की सुनता है, जिस प्रकार से व्यक्ति कह सकते हैं अहंकारी है या व्यक्ति में क्या ईर्ष्या है, द्वेष है, भावना है, उसी प्रकार से जो राज्य है, राज्य में भी वही सारी तत्व हैं। यानी कहता कि राज्य का जो चरित्र है क्या है, अराजक है। कहने का मतलब कि वो किसी भी चीज को, व्यवस्था को मानता नहीं, फुलफिल नहीं करता है। क्या है, यही बात कर रहे हैं कि ठीक है, राज्य जो है अपनी सैनिक शक्ति को बढ़ा करके क्या करना चाहते हैं, दूसरे पर कब्जा जमाना चाहते हैं। जिस प्रकार से व्यक्ति दूसरे पर अधिकार करना चाहता है, दूसरे को कंट्रोल करना चाहता है, दूसरे को निर्देशित करने के तत्व व्यक्ति में रहते हैं, उसी प्रकार से राज्य जो है अपनी शक्ति को बढ़ा करके क्या करना चाहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को कंट्रोल करना चाहते हैं। ठीक है, यानी आईआर का जो चरित्र जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं में सबसे बड़ी कमी है, इस चीज को बताता है। दूसरा क्या है, संसाधनों पर नियंत्रण विश्व जो यानी जो संसाधन है, संसाधन पर नियंत्रण विश्व राजनीति के लिए मौलिक है। नहीं कह सकते कि जो जो आईआर है उसमें जितने देश हैं क्या कहा चाहते हैं कि संसाधनों पर इसका नियंत्रण हो जाए। हर राज्य क्या चाहता है कि जो भी संसाधन है उस पर उसका कंट्रोल हो जाए, एक अधिकार चाहता है। जिस प्रकार से व्यक्ति सभी चीज़ों पर अपना नियंत्रण करना चाहता है, उसी प्रकार से आईआर में जितने देश हैं वो क्या करना चाहते हैं, सभी संसाधनों पर अपने नियंत्रण में लेना चाहते हैं।
अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए प्रत्येक राज्य भौतिक संसाधनों को अधिकतम नियंत्रण हासिल करने के लिए लगातार प्रयास करता है। नियंत्रण की यह प्रवृत्ति विश्व राजनीति के लिए मौलिक है। यथार्थवाद इस धारणा की अन्य मान्यताओं को जोड़ करके देखता है और उचित ठहराने की कोशिश करता है। इस दृष्टिकोण को बढ़ावा देता है। राज्य को भौतिक संसाधन पर नियंत्रण रखने के लिए प्रेरित करता है, क्योंकि इसके घटक इकाई, देखो कह रहा कि जो संसाधन है, राज्य जो है संसाधनों पर अपना कंट्रोल जमाना चाहते, कोई भी राज्य हो, किसी प्रकार का संसाधन हो, उसको अपने कंट्रोल में रखना चाहता है। ठीक है, अगला अगर आप देखोगे तो क्या बता रहे हैं, यही है। खास तौर से अगर आप देखेंगे ये जो आपका क्या था, यथार्थवाद। यथार्थवाद की मुख्य धारणा ही कि यथार्थवाद भैया यही बताता कि जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है वो उसमें राज्य जो है वो इम्पोर्टेंट है। राज्य का जैसा नेचर होगा उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था भी चलती रहती है। आईआर जो अपने चरित्र में अराजक है, जिस प्रकार से व्यक्ति अराजक होता है, जिस प्रकार से व्यक्ति में अहंकार है, घमंड है, ईर्ष्या है, और जिस प्रकार से व्यक्ति शक्ति को जुटाता है और शक्ति के जरिए एक दूसरे पर व्यक्ति जो है दूसरे व्यक्ति पर कंट्रोल करने का प्रयास करता है, उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था है वो भी उसी प्रकार से करती है। ठीक है, संसाधनों पर नियंत्रण करना चाहते हैं, जिस प्रकार से व्यक्ति सभी चीज़ों पर अपना कंट्रोल चाहता है, उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो राज्य हैं वो भी सभी संसाधनों पर क्या है, अपना कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं। ठीक है, अगला देखोगे यहाँ पर जैसे शास्त्रीय यथार्थवाद है, वही जो आपको बता रखा शास्त्रीय यथार्थवाद में वही चीज़ें आपको मोस्टली लिखना पड़ेगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो शास्त्रीय यथार्थवाद बता रखा है इसके सिद्धांत जो है, ध्यान सुनना, शास्त्रीय यथार्थवाद के सिद्धांत, इससे आपको यथार्थवाद समझ। देखो शास्त्रीय यथार्थवाद कहता है सिद्धांत इसका क्या है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति शक्ति की राजनीति है। देखो यथार्थवादी कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति चलती भाई, जिसके पास शक्ति है, पावर है, उसी की चलेगी। यानी कह सकते हो कि यथार्थवादी कहते हैं कि आदर्शवाद पहले माना जाता है कि भाई आदर्शवाद बहुत इंपॉर्टेंट है, व्यक्ति आदर्शवादी है, राज्य आदर्शवादी है। लेकिन जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ, सेकंड वर्ल्ड वार हुआ, तब भाई लोगों ने माना ना तो व्यक्ति आदर्शवादी है ना तो राज्य आदर्शवादी है। व्यक्ति जिस प्रकार से घमंडी है, लालची है, लोभी है, दूसरे पर कब्जा जमाना चाहता है, उसी प्रकार से राज्य भी क्या है, लालची है, घमंडी है, बल्कि दूसरे पर कंट्रोल करना चाहता है। हर हर राज्य क्या चाहता है, अपनी शक्ति को बढ़ा करके, अपनी पावर को बढ़ा करके अपनी राजनीति को या आईआर में क्या करना चाहता है, अपनी शक्ति बढ़ाना चाहता है। नहीं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति की राजनीति है। क्या है भाई, अमेरिका के पास शक्ति है, पावर है, तो क्या है, सब चीजों को कंट्रोल कर रहा है ना। देखते नहीं आईआर में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों क्या भाई, अमेरिका के पास शक्ति है, चीन के पास शक्ति है, गरीब देशों को कुछ नहीं चलती भाई, जिसके पास शक्ति, जिसके पास पावर, शक्ति का सिद्धांत है, जिसके पास पावर रहेगी उसी की चलेगी, वही दादा है। अगला क्या है, राज्य अहंग और संघर्ष है। कहते कि जिस प्रकार से मनुष्य स्वार्थी होता है, जिस प्रकार से मनुष्य में स्वार्थ रहता है, उसी प्रकार से राज्य भी क्या है, स्वार्थी होते हैं और संघर्ष करते हैं। जिस प्रकार से मनुष्य लड़ाई करता है, संघर्ष करता है, युद्ध करता है, चीज़ों पर कब्जा जमाने के लिए, उसी प्रकार से राज्य भी क्या है, संघर्ष करते हैं, लड़ाई करते हैं, युद्ध करते हैं। यानी उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है वो होता है। यानी मनुष्य का जैसा स्वभाव है, हमें स्वार्थी दिखाई पड़ता है, या मनुष्य जो है एक प्रकार से करप्ट है, भ्रष्ट है, दूसरे पर कब्जो कब्जा जमाने की कोशिश करता है, उसी प्रकार से जो राज्य होते हैं, जो स्टेट होता है, वह भी क्या है, मनुष्य के जैसा नेचर, उसी प्रकार से राज्य का भी नेचर होता है। और जैसे राज्य का नेचर है उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का भी जो नेचर यानी स्वभाव बन जाता है। ठीक है, अगला क्या बताया जा रहा है देखिएगा, एक तर्कगत शक्ति कला राष्ट्रीय हित में कार्य करती है। कहते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है यहाँ पर कहते हैं कि इस यहाँ पर जो राष्ट्रीय हित होते हैं उसी को लेकर के बात है। देखो अंतर्राष्ट्रीय संबंध में सभी राज्य क्या है, उनके जो राष्ट्रीय हित है उन्हीं को पूरा करने का हमेशा वो प्रयास करते हैं। कोई भी देश हो ना, उसके जो राष्ट्रीय हित हैं वह सिर्फ अपने राष्ट्रीय हितों को पूर्ति करने के प्रयास में लगे रहते हैं। यथार्थवाद हमें बताता है कि जिस प्रकार से व्यक्ति अपने हितों को पूर्ति करना चाहता है, उसी प्रकार से राज्य जो है वह भी अपने हितों को पूर्ति करना चाहता है। और अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या है कि सभी जो राज्य हैं वो सिर्फ अपने हितों की पूर्ति करना चाहते हैं, बल्कि वह किसी अन्य चीज़ को नहीं देखते हैं। यानी जिस यानी व्यक्ति व्यक्ति जो है अपने हित देखता है, उसी प्रकार से जैसे व्यक्ति का नेचर है उसी प्रकार से राज्य का नेचर है, भाई राज्य भी अपना हित देखता है। और उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या है कि सभी अपना हित देखते हैं, अपना भला देखते हैं, दूसरे के बारे में वो नहीं सोचते हैं। यही यथार्थवाद बता रहा है। ठीक है, अगला क्या है, राष्ट्रीय हित साधन राजनीतिक नैतिकता है कि कोई भी देश हो ना, अपने सिर्फ राष्ट्रीय हित को साधने के लिए नैतिकता का सहारा लेते हैं। अगर कोई देश बोलता है कि मैं भाई बहुत नैतिक हूँ, मैं लोगों की बात करता हूँ, लोगों की भलाई की बात करता हूँ, इसका मतलब क्या है, वो सिर्फ अपने राष्ट्रीय हित साधना चाहता है। जिस प्रकार से व्यक्ति दूसरे पर कब्जा जमाने के लिए, कंट्रोल करने के लिए क्या करता है, बड़ी नैतिकतावादी बनता ना, भाई मैं तो बड़ा अच्छा हूँ, मैं तो ऐसा हूँ, मैं तो वैसा हूँ। जिस प्रकार से व्यक्ति कई प्रकार के पाखंड करता है दूसरे पर कब्जा जमा ले, या अपने काम, जैसे आदमी नहीं था भाई काम निकलवाने के लिए कुछ भी करता, देखा नहीं है, बहुत सारे लोग होते हैं ना, अगर उनको आपसे कोई काम है ना तो क्या करेंगे, आपकी बड़ी बड़ा गए, अरे तुम तो बहुत अच्छे हो, तुम बहुत अच्छा काम करते हो, तुरंत अपना काम बता देंगे। क्या है वो, ये जिस प्रकार से जो व्यक्ति होता है वो नैतिकता नैतिकतावादी बनता है। अगर किसी को अगर कोई आपसे काम होगा ना तो आपकी बड़ी बड़ी बड़ाई करेगा, आप तो बहुत अच्छे हैं, ऐसे हैं वैसे हैं। तो कह रहा है कि भाई अंतर्राष्ट्रीय जो रा, जो राष्ट्रीय हित होते हैं सभी अपने राष्ट्रीय हितों को पूरा करने के लिए नैतिकता की बात करते हैं। जिस प्रकार से व्यक्ति होता है ना, अगर उसका कोई काम पड़ता बड़ी नैतिकतावादी बन जाता है, दूसरे की अच्छी अच्छी बातें करता है। उसी प्रकार से जो राज्य है ना वो अपने हितों को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, नैतिकता की बात करते हैं। लेकिन लेकिन रियल में क्या है, रियल में तो अहंकारी है, घमंडी है। रियल में क्या है कि शक्ति को बढ़ा करके यानी मिलिट्री पावर को गेन करके क्या करना चाहते हैं, दूसरे देशों पर कब्जा करना। जिस प्रकार से व्यक्ति दूसरे लोगों पर अपना कंट्रोल करना चाहता है, कब्जा जमाना चाहता है। जैसे व्यक्ति का नेचर है उसी प्रकार से राज्य का नेचर है, और जैसे राज्य का नेचर है वैसे अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं का भी नेचर बन गया है। कहने यानी यथार्थवाद यह कहता है कि भाई शक्ति का सिद्धांत है, यानी यहाँ पर आदर्शवाद नहीं चलता है। जैसे गांधी वाले, गांधी वाला सिद्धांत नहीं, कोई एक, एक गाल पर थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, ये नहीं है। अगर दूसरा करोगे तो बहुत और भी थप्पड़ मारेगा, ये नहीं चलेगा। यानी जिसके पास शक्ति है, जिसके पास पावर है, उसी की चलेगी। यानी यथार्थवाद ये कहता है। यानी जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई तो सेकंड, जब प्रथम विश्व युद्ध नहीं हुआ था और दूसरा विश्व युद्ध नहीं होता, तब तक अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में ही माना जाता था कि राज्य आदर्शवादी होते हैं, आइडियल स्टेट की बात की जाती थी। स्टेट तो आइडियल होता है, व्यक्ति भी आइडियल होता है। लेकिन जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ, सेकंड वर्ल्ड वार, तब लोगों को पता भैया व्यक्ति तो आइडियल नहीं होता, ना तो राज्य आइडियल होता है। व्यक्ति क्या शक्ति गेन करके सबको अपने कब्जे में लेना चाहता है, उसी प्रकार से राज्य जो है अपनी शक्ति को बढ़ा करके दूसरे पर कब्जा जमा। और उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या है, शक्ति का सिद्धांत है, जिसके पास पावर है। नहीं कह सकते हैं कि यथार्थवाद ये बताता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या है, शक्ति है। यानी सभी देश क्या है, अपनी मिलिट्री पावर को बढ़ा करके अपने हितों को पूर-, पूरा करना चाहते हैं। जिस प्रकार से व्यक्ति अहंकारी है, घमंडी है, स्वार्थी है, अपने हितों को पूर-, पूरी करने के लिए करता है, उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं में भी उसी प्रकार से हमें देखने को मिलता है। ठीक है, शक्ति राजनीति का मतलब है कि अंतरहीन संघर्ष का युद्ध नहीं। कहते कि जो शक्ति होती है उसके लिए जो राजनीति क्या होती है, उसके लिए निरंतर संघर्ष चलता रहता है। कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में कहता है कि शक्ति को गेन करने के, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या था भाई, हर देश ज़्यादा से ज़्यादा पावरफुल बनने के लिए, शक्तिशाली बनने के लिए क्या करता है, लगातार संघर्ष करता रहता है, युद्ध नहीं करता, क्योंकि युद्ध करेगा तो शक्ति चली जाएगी या घाटा होगा। तो हर देश क्या करता है कि शक्ति प्राप्त करने के लिए लगातार संघर्ष करता है। कहाँ पर, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में। जिस प्रकार से मनुष्य अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए संघर्ष करता है, उसी प्रकार से राज्य भी है अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए क्या करता है, संघर्ष करता है। ठीक है, अगला क्या है, नव यथार्थवाद। वैसे भी मैंने आपको नव यथार्थवाद पढ़ा ही रखा है, वहां पर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया था नव यथार्थवाद को लेकर के। यहाँ पर भी हम नव यथार्थवाद को लेकर थोड़ी बात करें। देखो, यथार्थवाद कहता है कि जो व्यवस्था, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है उसमें क्या है, अराजकता है। लेकिन जो नव यथार्थवाद है वो कहता है कि यथार्थवादियों ने बता दिया भाई व्यक्ति का नेचर ही दोषपूर्ण है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दोषपूर्ण है। लेकिन यथार्थवाद कहता है कि जो व्यक्ति है, व्यक्ति का नेचर में दोष नहीं है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था है, यानी जो, जो हमारा सिस्टम है, सिस्टम ही अराजकवादी है, यानी सिस्टम ही ऐसा है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाएं वैसी बन गई हैं। यानी कैसे है, अराजकता अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को बात करती है, यानी जो अराजकता व्यक्ति में नहीं है, क्या है, नव यथार्थवाद कहता है। जैसे यथार्थवादी ने बोला कि भाई व्यक्ति में अराजकता है, व्यक्ति में क्या है, एक प्रकार से व्यक्ति में दोष है कह सकते हो। अगर मैं बोलूं तो यथार्थवादी कहते हैं व्यक्ति में दोष है, व्यक्ति अहंकारी है, घमंडी है, लालची है। उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाएं बन गई है, उसी प्रकार से राज्य। तो ये कहता है, यथार्थवादी कहते हैं कि व्यक्ति में अराजकता नहीं है, व्यक्ति अहंकारी उससे नहीं, बल्कि हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है वो सिस्टम जो हमारा है, ये जो हमारा कह सकते हैं कि हमारा जो सिस्टम है, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है, उसमें अराजकता है, व्यक्ति में नहीं है, राज्य में नहीं, यानी हमारी जो व्यवस्थाएं हैं वो व्यवस्थाएं ही ठीक नहीं है, ठीक है। ये कारण बताता है, ये रीजन बताता है, ठीक है। अगला देखिएगा क्या, सुरक्षा दुविधा की बात करता है। नव यथार्थवादी कहते हैं कि नव यथार्थवाद संरचना यथार्थवाद शास्त्रीय यथार्थवाद के समान नहीं है, उन्हें निष्कर्ष पर पहुंचता है। हालांकि यह मानव व्यक्तिगत और राज्य स्तरीय कारणों की बजाय संस्थाओं को कारणों का देखता है। यानी देखो, जो नव यथार्थवाद है वो व्यक्ति की बात नहीं करता है, राज्य की बात नहीं करता है, बल्कि जो हमारी संस्थाएं हैं, जो स्ट्रक्चर है, जो हमारा स्ट्रक्चर है, जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हो चाहे सोशल स्ट्रक्चर हो, वो स्ट्रक्चर को एक प्रकार से करप्ट मानता है। स्ट्रक्चर ही हमने ऐसे बना, यानी हमने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था ही ऐसे बना दी है जहां पर क्या हो रहा है कि लोग अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, काम करते हैं। यानी व्यक्ति में किसी प्रकार का दोष नहीं है, हमने व्यवस्था यानी सिस्टम ही ऐसा बना रखा है, हमारे सिस्टम में दोष है, उस बात को बताता है, ठीक है। केनेथ वॉल्ट्ज इसको इसका सिद्धांत उन्होंने दिया था। देखिएगा, शक्ति संतुलन, ध्रुवीयता और स्थिरता। देखो ये कहता कि हमें जो शक्ति है, हमें शक्ति का संतुलन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्थाएं हैं, अगर हम अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को सही करेंगे तो शक्ति का संतुलन बनेगा और एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में हमें शांति देखने को मिलेगी। दूसरा ध्रुवीयता, यानी ध्रुवीयता का मतलब कि एक ध्रुवीयता, दो ध्रुवीयता, बहु ध्रुवीयता। एक ध्रुवीयता में क्या था कि एक ही देश क्या है बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया है। दो ध्रुवीयता में कि दो ही देश बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। इसका कहता है कि सभी जो देश हैं उनमें बराबर बराबर शक्तियाँ होनी बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, ठीक है। इसको अगर ऐसा नहीं रहेगा तो जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है वो उसमें अराजकता आ जाएगी, ठीक है। स्थिरता, यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में हमें क्या स्थिरता की बात करता है। तो नव यथार्थवाद और यथार्थवाद जिसकी बात करता है, मैं यहीं पर, और बाकायदा इन्होंने हेडिंग बना रखी है, ये हेडिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है जो इनकी मैं डिस्कस कर रहा था। पहले चैप्टर में भी मैंने आपको यथार्थवाद, नव यथार्थवाद पढ़ाया है, और इस चैप्टर में मैंने आपको यथार्थवाद, नव यथार्थवाद, बल्कि इस बुक में आपके जो पॉइंट दिए गए हैं उनके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताने का प्रयास किया है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ, अगर आप देखेंगे तो आपके जो चैप्टर नंबर फाइव है, चैप्टर नंबर सिक्स है, चैप्टर नंबर सेवन है, तीन चैप्टर बचे हुए हैं। ये तीन चैप्टर मैं कोशिश करूंगा आपको नेक्स्ट क्लास में, अगली जो क्लास होगी मैं वहां पर बता दूंगा। और अगला जो हमारा वहां पर देखेंगे, जैसे निर्भरता सिद्धांत हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्या है, एक चैप्टर आपको आएगा चैप्टर नंबर सिक्स में, निर्भरता सिद्धांत ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। निर्भरता सिद्धांत, निर्भरता सिद्धांत ये बताता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में ना हर देश दूसरे देश पर क्या निर्भर है, क्या है निर्भर, डिपेंडेंसी हो गई है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या हर देश क्या एक दूसरे पर डिपेंड है। एग्जाम्पल बताऊं, जैसे आप सबने देखा कि जैसे कोई बड़ी कंपनी है तो छोटी छोटी कंपनी में निर्भर रहती है। जैसे जैसे अगर बात जैसे मारुति है, मारुति पूरी कार बनाती है, लेकिन मारुति पूरी कार तो बनाती है, लेकिन उसके जो पार्ट होते हैं वो कहीं अलग अलग जगह से आते हैं, कई कई सारी कंपनियों से आता है, तब मारुति कार बना पाती है ना। इसी को हम बोलते हैं निर्भरता। उसी प्रकार से जैसे आप देखोगे, जैसे मैंने बोला कि मारुति छोटी छोटी कंपनियों में निर्भर है, उसी प्रकार से जो छोटी छोटी कंपनियां हैं वो मारुति पर निर्भर है। उसी प्रकार से उसी प्रकार से निर्भरता सिद्धांत ये बताता है कि जो हमारे विकसित देश हैं, क्या है, वो छोटे छोटे देश हैं, उन पर बहुत ज़्यादा निर्भर है। और ख़ास तौर से जो हमारे छोटे छोटे देश हैं वो क्या है, अपने आर्थिक विकास के लिए किस पर निर्भर हैं, बड़े देशों पर निर्भर है, यानी डिपेंडेंट हो गए। डिपेंडेंसी के निर्भरता के सिद्धांत यही है, और निर्भरता के सिद्धांत इंपॉर्टेंट हो सकता है। डिपेंडेंसी सिद्धांत ये बताता है कि जो हमारी व्यवस्था है, यानी कहता कि अगर कोई अगर कोई अगर कोई मान लीजिए टेक्नोलॉजी आती है तो उसका यूज पहले कौन करता है, बड़े देश हैं, जो अमीर देश हैं या, या विकसित देश हैं, वो इसका यूज करते हैं। जब टेक्नोलॉजी पुरानी हो जाती है तब उसको गरीब देशों में दिया जाता है, तब उसको गरीब देश यूज करते हैं। एक प्रकार से क्या है, ये डिपेंडेंसी है ना कि भाई पहले अमीर देश उसका यूज करेंगे, बाद में उसका गरीब देश यूज करेंगे। जैसे आपको बताऊं कि अमेरिका कोई भी टेक्नोलॉजी हो, जैसे पहले लोग बताते हैं कि जैसे फ्रिज है, टीवी है, कूलर है या एसी है, ये पहले अमेरिका में बहुत पहले आया था, वहाँ पर खूब चला खूब चला, बाद में भारत में आया। क्या है, एक प्रकार से डिपेंडेंसी है ना। तो डिपेंडेंसी निर्भरता सिद्धांत ये बताता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में क्या है, एक देश दूसरे देश पर क्या है, बहुत ज़्यादा निर्भर है। और निर्भरता में क्या होता है कि जो अमीर देश हैं, जो शक्तिशाली देश हैं, क्या है, वो गरीब देशों का क्या करते हैं, शोषण करते हैं, दमन करते हैं। ठीक है, आप जैसे मैं बताऊं, आप सबने देखा कि भाई जो गरीब देश हैं वहां से क्या है, बहुत सारे लोग कहाँ पर जाते हैं। आप सबने देखा कि हमारे देश से बहुत सारा पढ़ा लिखा आदमी कहाँ जा रहा, अमेरिका जा रहा, वहां पर नौकरी करता है। क्या है, एक प्रकार से एक प्रकार से अमेरिका हम लोगों पर निर्भर है। लेकिन आप सबने देखा कि अमेरिका हमारी कोई मदद नहीं करता है, हमारे देश के लोग इतने लोग वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर काम करते हैं। एक प्रकार से क्या है कि हमारे देश का जो श्रम है कहाँ जा रहा, किसी दूसरे देश में जा रहा है, बड़े विकसित देश में जा रहा है, लेकिन उसका हमें किसी प्रकार का लाभ नहीं मिलता है। ठीक है, क्या थोड़े बहुत हमको पैसे मिल जाते हैं। अमेरिका जो क्या तरक्की कर रहा है, बहुत आगे बढ़ता चला जा रहा है। और एक प्रकार से हमारा देश क्या है, टेक्नोलॉजी वक्नोलॉजी में क्या है, दूसरे तौर पर निर्भरता सिद्धांत ये बताता है कि जब अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में एक देश दूसरे देश पर निर्भर हो जाता है, जैसे गरीब आदमी अमीर पर निर्भर है कि भाई भाई अमीर आदमी उसको पैसा देगा तो क्या है, खाएगा पिएगा। उसी प्रकार से निर्भरता सिद्धांत जो है बताता है कि पूरी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में एक देश दूसरे देश पर क्या है, निर्भर हो गया, डिपेंडेंट हो गया। और कई बार इसका जो अमीर देश है, जो विकासशील देश, इसका फायदा उठाते हैं।
कई बार गरीब देशों का शोषण करते हैं और दमन करते हैं। तो निर्भरता सिद्धांत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। निर्भरता सिद्धांत के बाद अगर आप देखेंगे जिसमें कुछ और चैप्टर हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जो मैं बता देता हूँ। जैसे इसमें व्यवस्था उपागम है, ये क्या है? व्यवस्था उपागम, इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके व्यवस्था उपागम। और लास्ट में व्यवस्था उपागम में एक है रचनावाद। रचनावाद शायद एक बार आ चुका है तो इसको नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से मैं बता दूं जिन तीन चैप्टर की मैंने बात की है, निर्भरता सिद्धांत जरूर पढ़ के जाना, ये आ सकता है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, चैप्टर नंबर सिक्स वाला। उसके बाद आपका जो चैप्टर नंबर फाइव है, क्या है? व्यवस्था उपागम। आप व्यवस्था उपागम को जरूर कर लेना, निर्भरता सिद्धांत और व्यवस्था उपागम को पढ़ लेना। यथार्थवाद चौथा तो मैंने पढ़ा दिया है, पांचवा छठा जो है अगर मैं समय मिलेगा तो मैं भी इसको आपको जरूर करवा दूंगा। तो आपकी जो बुक है अगर आप देखेंगे BPSC 134, इसमें से अगर आप देखेंगे मैंने पहला चैप्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा, आठवां, नौवां, दसवां और ग्यारहवां, बारहवां और तेरहवां, चौदहवां, नहीं अगर लगभग अगर आप देखेंगे तो मैंने आपको लगभग लगभग सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह से बारह चैप्टर मैंने आपको ज़रूर बता दिया है। एक या दो चैप्टर जो बचे हुए हैं जो थोड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, लेकिन जितना मैंने बताया अगर आप इसको ही अच्छे से कर लेते हैं तो आपका एग्जाम अच्छे से ज़रूर निकल जाएगा कि आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, बाकी जो व्यवस्था उपागम, निर्भरता सिद्धांत, निर्भरता सिद्धांत तो मैंने थोड़ा बहुत आपको समझाने का प्रयास किया, बल्कि चैनल पर वीडियो भी आप उसको जा करके देख सकते हैं। और रचनावाद, अगर एक दो टॉपिक छूट भी जाता है, लेकिन जितने टॉपिक मैंने करवाए हैं अगर इसको भी अच्छे से कर लेते हैं तो एग्जाम में आठ क्वेश्चन आता है तो आपको पाँच ही करना रहता है, तो पांच क्वेश्चन आपको आराम से इसमें से मिल जाएगा। और मैंने पहले भी एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को भी जा करके आप लोग जरूर देख लीजिएगा। ठीक है।